हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ उन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन का मेडाइवल सीरीज करवाया जा रहा है, जिसमें आप लोग का रिवीजन हो सके और यहाँ से कोई क्वेश्चन है तो न छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं मेडाइवल के क्वेश्चन को।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी इन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग मेडाइवल हिस्ट्री के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि आपका एग्जाम में कोई क्वेश्चन आए तो न छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं मेडाइवल हिस्ट्री के फैक्ट को। तो पहला है प्रारंभिक मध्यकालीन भारत, उत्तर भारत और दक्कन तीन साम्राज्य का युग है, आठवीं से दसवीं शताब्दी, दसवीं सदी तक। तो पहला फैक्ट हम लोग देखते हैं, सातवीं सदी के हर्ष के साम्राज्य के पतन के बाद उत्तर भारत, दक्कन और दक्षिण भारत के अनेक साम्राज्य उत्पन्न हुए। इसमें पाल, प्रतिहार और राष्ट्रकूट प्रमुख थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पाल साम्राज्य। पाल साम्राज्य की स्थापना 750 ईस्वी में गोपाल ने की थी। नेक्स्ट है, गोपाल ने अपने नियंत्रण में बंगाल का एकीकरण किया और मगध तक को अपने अधीन ले लिया। गोपाल ने उदंतपुरी विश्वविद्यालय बिहार शरीफ की स्थापना की थी। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे, खास करके बिहार के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट है, धर्मपाल 770 ईस्वी से 810 ईस्वी, इसके शासनकाल में कन्नौज पर नियंत्रण के लिए पाल, प्रतिहार, राष्ट्रकूटों में त्रिपक्षीय संघर्ष हुआ। इस संघर्ष में धर्मपाल विजयी हुआ। नेक्स्ट है देवपाल। देवपाल ने अपना नियंत्रण प्रयाग, ज्योतिषपुर, असम और उड़ीसा के कुछ भागों पर स्थापित किया। नेक्स्ट है पाल शासक बौद्ध ज्ञान, विज्ञान और धर्म के संरक्षक थे। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है धर्मपाल ने नालंदा विश्वविद्यालय का पुनरुत्थान किया। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की, जहां वज्रयान शाखा की पढ़ाई होती थी। नेक्स्ट फैक्ट है, प्रसिद्ध बौद्ध विद्वान शांत रक्षित और दीपांकर आतिश ने तिब्बत में बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार किया। नेक्स्ट है, गुजराती कवि सोढंक ने धर्मपाल को उत्तरापथ स्वामी की उपाधि दी थी। नेक्स्ट है प्रतिहार। विद्वानों के अनुसार प्रतिहार गुर्जरों के वंशज थे, इसलिए इन्हें गुर्जर प्रतिहार भी कहते हैं। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखते हैं, नागभट्ट प्रथम 730 से 756 ईस्वी, यह गुर्जर प्रतिहार वंश का संस्थापक था। इसकी आरंभिक राजधानी भनीमाल में थी। नेक्स्ट है नागभट्ट द्वितीय 800 से 833 ईस्वी, इसने पाल शासक धर्मपाल की सेना मुंगेर के समीप पराजित किया। इसने कन्नौज को अपनी राजधानी बनाया, लेकिन वह राष्ट्रकूट नरेश गोविंद तृतीय से पराजित हुआ।
नेक्स्ट है मिहिर भोज प्रथम 836 से आठ सौ पचासी ईस्वी, यह इस वंश का सबसे महत्वपूर्ण शासक था। इसने कन्नौज को पुनः अपनी राजधानी बनाया और वह अपने समकालीन राजाओं पाल शासक देवपाल, राष्ट्रकूट शासक ध्रुव से पराजित हुआ। मिहिर भोज वैष्णव मतावलंबी का था और उसने आदि वराह और प्रभास जैसी उपाधियां धारण की। इसका प्रमुख लेख प्रशस्ति ग्वालियर से मिला है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है महेंद्र पाल प्रथम 885 से 909 ईस्वी, इसने प्रतिहार साम्राज्य को अक्षुण्ण बनाए रखा। उसके दरबार में राजशेखर निवास करते थे, जो उसके राजगुरु भी थे। नेक्स्ट है राजशेखर की रचनाएं कपूर मंजरी, काव्यई मानसा, हरबिलास, भुवन कोश, बाल रामायण। अलमसूडी जो 915 से 16 ईस्वी में बगदाद से भारत आया, ने प्रतिहार शासकों को शक्ति और प्रतिष्ठा का वर्णन किया। यह प्रतिहार राज्य को अल जुर्ज कहा कहता है। नेक्स्ट है राष्ट्रकूट। राष्ट्रकूट वंश का संस्थापक दंती दुर्ग था, जिसने सोलापुर के पास मान्यखेत या मलखेर को अपनी राजधानी बनाया। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है ध्रुव इस वंश का एक महान शासक था, जिसने कन्नौज पर अधिकार करने के लिए त्रिपक्षीय संघर्ष में हिस्सा लिया। नेक्स्ट है अमोघ एक प्रसिद्ध शासक था, जिसने चौंसठ वर्ष तक राज किया और जैन मतावली था, जिसने कवि राजमार्ग नामक कन्नड़ ग्रंथ की रचना की। इंद्र तृतीय और बल्लभ राज अन्य प्रसिद्ध शासक थे। कृष्ण तृतीय अंतिम प्रभावशाली शासक था, जो मालवा के परमारों और बेगी के पूर्वी चालुक्यों के साथ युद्धरत रहा। इसने चोल राजा परांतक प्रथम को नौ सौ उनचास ईस्वी में पराजित किया। नेक्स्ट है राष्ट्रकूट राजा कृष्ण प्रथम ने एलोरा में कैलाश मंदिर बनवाया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखेंगे चोल साम्राज्य नवीं से बारहवीं सदी तक। इसमें पहला है चोल साम्राज्य का संस्थापक विजयालय 850 ईस्वी से आठ सौ इकहत्तर ईस्वी था, जो पहले पल्लवों का सामंत था। इसने 850 ईस्वी में तंजावुर पर कब्जा किया और उसने अपनी राजधानी बनाया। यहाँ उसने निशंभ सुधी देवी देवी का मंदिर बनवाया। विजयालय के नर केसरी की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं आदित्य प्रथम आठ सौ इकहत्तर से नौ सौ सात ईस्वी। आठ सौ इकहत्तर ईस्वी में विजयालय के पुत्र आदित्य प्रथम ने चोल राजगद्दी संभाली। इसने चोल साम्राज्य के पल्लवों से मुक्त करवाया। उसने कावेरी नदी के तट पर एक शिव मंदिर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है परांतक प्रथम 907 से 955 ईस्वी। यह आदित्य प्रथम का पुत्र था। इसने पांड्य शासक राज सिंह द्वितीय को पराजित कर मदुरा को जीता। इसके उपलक्ष्य में उसने मधुरांतक एवं मदुराराई कोट की उपाधि धारण की। नेक्स्ट है राजराज प्रथम नौ सौ पचासी से एक हज़ार चौदह ईस्वी। नौ सौ पचासी ईस्वी में परांतक द्वितीय सुंदर चोल को चोल का पुत्र अरिमोली वर्मन प्रथम उपनाम राजराज प्रथम चोल शासक बना। नेक्स्ट है, तंजौर अभिलेख से उनके युद्ध अभियानों का वर्णन मिलता है। नेक्स्ट है, उसने केरल राज्य पर आक्रमण कर केरल के शासक भास्कर रवि वर्मन को पराजित किया। इस उपलक्ष्य में उसने कांडलूर सालकेत कमत्रुक की उपाधि धारण की। नेक्स्ट है, उसने अपनी नौसेना के उपयोग से उसने श्रीलंका की राजधानी अनुराधापुर पर आक्रमण कर वहां के नरेश महेंद्र पंचम को पराजित किया। इंपॉर्टेंट फैक्ट ध्यान रखेंगे। उसने सिंहल राज्य का नाम मामुंडी लोच चोल मंडलम रखा और पोलोनन रुबा को इसकी राजधानी बनाया। उसका नाम जगन्नाथ मंगलम था। नेक्स्ट है, वह शैव धर्मावलंबी था और उसने शिवपाद शेखर की उपाधि धारण की थी, उपाधि ग्रहण की थी। उसके द्वारा निर्मित तंजौर का राजराजेश्वर मंदिर, बृहदेश्वर शिव मंदिर द्रविड़ स्थापत्य कला का अद्वितीय उदाहरण है। नेक्स्ट है, राजेंद्र प्रथम 1014 से चौवालीस ईस्वी। राजेंद्र प्रथम अपने पिता राजराज प्रथम के भांति साम्राज्यवादी शासक था। उसने समस्त श्रीलंका को चोल साम्राज्य में मिला लिया। राजेंद्र प्रथम ने बंगाल के शासक महिपाल को पराजित किया। उसने उत्तर पूर्वी पराजित राजाओं को गंगाजल से भरे कलश कलश अपनी राजधानी गंगईकोंड चोल चोलपुरम लाने को कहा और उसने चेलगंग चोलगंग नामक तालाब में एकत्रित करवाया। इस उपलक्ष्य में उसने गंगईकोंड चोल की उपाधि भी धारण की। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं चोलकालीन शासन प्रणाली। चोल शासन प्रणाली राजतंत्रात्मक थी। चोल शासकों की प्रारंभिक राजधानी उयैर थी। विजयालय के विजयालय ने तंजौर को अपनी राजधानी बनाया। नेक्स्ट हम लोग देखें चोल राजतंत्र का राजा वंशानुगत आधार पर सत्ताधिकारी होता था। राजा चोल शासन व्यवस्था का सर्वोच्च अधिकारी होता था। नेक्स्ट है चोल शासकों का प्रशासनिक इकाई मंडलम प्रांत कोंडम कमिश्नरी नाडु जिला कुर्रम ग्रामों का संघ। नेक्स्ट हम लोग फैक्ट देखें चोल साम्राज्य छह प्रांतों में बटा था जिसे मंडलम कहा जाता था। नेक्स्ट है मंडलम प्रकाश प्रशासन से लेकर ग्राम प्रशासन तक शासकीय कार्यों में सहायता हेतु स्थानीय सभाएं होती थी। नाटम नाडु की स्थानीय सभा, नंगस्तार नगर की स्थानीय सभा, श्रेणी व्यवसायियों की सभा, पुंग शिल्पियों की सभा। नेक्स्ट है चोल काल का सर्वाधिक महत्वपूर्ण पहलू उनकी स्थानीय ग्रामीण स्वशासन व्यवस्था थी। नेक्स्ट है चोल केंद्रीय पदाधिकारियों में उच्च पदाधिकारियों को पेदसंद्रम और निम्न कोटि के अधिकारियों को सेरुतरम कहा जाता था। उर के बारे में देखें तो एक समान प्रकार की ग्राम सभा थी जिसने ग्राम, पुर या नगर दोनों सम्मिलित थे। इसकी कार्यकारिणी समिति को आलुंगनम कहा जाता था। इसका प्रमुख कार्य था अपने प्रतिनिधियों से दस्तावेजों के मसौदा तैयार करवा कर उसे लिपिबद्ध कराना।
नेक्स्ट है सभा। यह मूल रूप से अग्रहारों तथा ब्राह्मण बस्तियों की संस्था थी। उसने पुरु गुरु कहा जाता था। इसके सदस्यों को पेरुमकलम कहा जाता था। नगरम यह व्यापारी समुदाय की सभा थी। नेक्स्ट हम लोग देखें चोल काल का प्रमुख कर आयाम, राजस्व, मराडी उपयोगी वृक्ष कर, कड़े में सुपारी की बागात पर कर, मनेर गृह कर, कड़ैर व्यापारिक प्रतिष्ठान कर, कड़े में लगान, मंगने में लोहकार, कुंभकार, बढ़ई आदि के पेशे पर लगाने वाला कर। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं राजस्व विभाग का प्रमुख अधिकारी वरिष्ठ पोस्कंग कहलाता था। भूमि कर का उपज एक बटा तीन भाग था। चोल कला की धातु मूर्तियों में नटराज शिव का कांस्य मूर्तियाँ सर्वाधिक उल्लेखनीय है। अब हम लोग देखते हैं कुछ अन्य छोटे राजवंश। देवगिरी का यादव राजवंश, भिल्लम पंचम को यादव राजवंश से को स्वतंत्र राज्य के रूप में स्थापित करने का श्रेय दिया जाता है। उसने दक्षिणी महाराष्ट्र एवं उत्तरी कोंकण में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना की थी। सिंहन द्वितीय एक पराक्रमी शासक था जिसने होयसल राज्य पर आक्रमण किया। महादेव, अम्मन, रामचंद्र कुछ अन्य राजा थे। नेक्स्ट है मलिक काफूर अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति ने देवगिरी पर आक्रमण कर अंतिम शासक शंकर देव को मार दिया और वहाँ का प्रशासक बन गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं काकतीय राजवंश। रुद्र रुद्रदेव प्रथम काकतीय समाज शासक था। गणपति इस राजवंश का शक्तिशाली शासक था। नेक्स्ट है रुद्रमा देवी को उन्नीस सौ उनहत्तर के दुग्धी अभिलेख में गणपति की पटोधिति राजस्व के लिए मनोनीत बताया गया है। उसने स्वतंत्र शासिका के रूप में 1961 में सत्ता संभाली। नेक्स्ट है प्रताप रुद्र काकतीय वंश का अंतिम शासक था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं होयसल राजवंश। विष्णुवर्धन ने एक विस्तृत शक्तिशाली होयसल राजवंश की स्थापना की। इनकी राजधानी द्वार समुद्रम होलीवेड में थी। बल्लाल तृतीय इस राजवंश का अंतिम शासक था। मलिक काफूर ने द्वार समुद्र पर कब्जा कर लिया, जिसने बल्लाल तृतीय को उसने संधि करनी पड़ी। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए और यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में आए तो न छूटे। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. Hello दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी इन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग मेडाइवल की सीरीज को देखते हैं ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन यहाँ से ना छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं मेडाइवल से रिलेटेड फैक्ट को। तो आज का टॉपिक हम लोग देखते हैं राजपूत काल, जो कि 800 से लेकर 1200 ईस्वी तक है।
इससे रिलेटेड हम लोग फैक्ट को देखें। हर्ष की मृत्यु के बाद राजपूतों का उदय हुआ, जिन्होंने आठवीं शताब्दी के उत्तरी तथा पश्चिमी भारत में इतिहास के महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। जिसमें पहला हम लोग देखते हैं गहरवाल राठौर वंश। गहरवाल वंश की स्थापना यशो विग्रह ने की थी। इसका पुत्र महीचंद्र एक महत्वपूर्ण शासक था। चंद्रदेव यह महेंद्र चंद्र का पुत्र था, जिसने उत्तर भारत के महमूद की अनुपस्थिति में राष्ट्रकूट राजा गोपाल को हराया। इसकी राजधानी बनारस थी। चंद्रदेव ने मुस्लिमों पर तरुक्ष दंड नाम का कर लगाया, जो उनसे होने वाले युद्धों पर आने वाले खर्च के लिए लिया जाता था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं गोविंद चंद्र। इसके शासन में कन्नौज ने अपनी ख्याति पुनः प्राप्त की। इनके मंत्री लक्ष्मीधर ने कानून और प्रक्रिया पर कृत कल्पत्रु कल्पद्रुम की रचना की। नेक्स्ट है जयचंद। इस यह इस वंश का अंतिम शासक था। पृथ्वीराज तृतीय इसका समकालीन था। चंदवरदाई कृति पृथ्वीराज रासो के अनुसार पृथ्वीराज तृतीय ने जयचंद की पुत्री पुत्री संयोगिता का अपहरण कर लिया था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मोहम्मद गोरी ग्यारह सौ चौरानवे में चंदावर के युद्ध में जयचंद को मार डाला। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, एग्जाम में पूछता है, ध्यान रखेंगे। दूसरा हम लोग देखते हैं चाहमान चौहान वंश। वासुदेव ने चौहान वंश की स्थापना की। इसकी राजधानी अहिछत्र थी। नेक्स्ट है अजय राज ने अजमेर की स्थापना कर अजमेर को चौहानों की राजधानी बनाई। नेक्स्ट है अजय राज के बाद अर्णोराज शासक बना। इसके पुष्कर में बारह मंदिर का निर्माण करवाया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विग्रह राज चतुर्थ ग्यारह सौ तिरपन से तिरसठ। ये अनुराज का पुत्र था, जिसे बिसल देवी कहा जाता है। इसने हरिकेली नामक संस्कृत नाटक की रचना की। इसके दरबारी कवि सोमदेव ने ललित विग्रह राज की रचना की। विग्रह राज चतुर्थ में अजमेर के एक संस्कृत मठ का निर्माण करवाया, जिसने आज ढाई दिन अढ़ाई दिन का झोपड़ा के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। अढ़ाई दिन का झोपड़ा एक मस्जिद है, ये क्वेश्चन पूछा है, ध्यान रखेंगे। जिसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने करवाया था। इसका इसकी दीवारों पर ललित विग्रह राज की पंक्तियां आज भी उत्कृष्ट है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पृथ्वीराज चौहान तृतीय के बारे में। ग्यारह सौ अठहत्तर से बिरानवे ईस्वी इसने चंदेल राजा परमादित्य देव को पराजित किया। इसको राय पिथौरा भी कहा जाता है। चंदवरदाई जयनक इसके दरबारी कवि थे। जनक ने पृथ्वीराज विजय की रचना की। पृथ्वीराज चौहान तृतीय ने मोहम्मद गोरी से दो युद्ध किए थे। जो युद्ध पहला है तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में मोहम्मद गोरी को पराजित हुआ।
और दूसरा तराइन का द्वितीय युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे, इसमें मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज तृतीय को पराजित किया और उसे मार डाला। इस युद्ध के पश्चात चौहानों की शक्ति समाप्त हो गई और तुर्क राज्य की स्थापना हुई। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सोलंकी वंश। गुजरात के चालुक्य सोलंकी वंश का संस्थापक मूल राज प्रथम था। इसकी राजधानी अहिंद्रवाल अग्निपाटन थी। भीम प्रथम इसके काल में महमूद गजनवी ने गुजरात के सोमनाथ मंदिर में अथाह संपत्ति लूटी। आबू के दिलवाड़ा जैन मंदिर का निर्माण भीम प्रथम के सामंत विमल ने करवाया था। नेक्स्ट है जयसिंह सिंध राजा। इसने धारा के परमार शासक यशोवर्मन का युद्ध में बंदी बना लिया। प्रसिद्ध जैन प्रसिद्ध जैन विद्वान हेमचंद्र जयसिंह के दरबार में निवास करते थे। इसने सिंधपुर में रुद्र महाकाल का भव्य मंदिर बनवाया था। नेक्स्ट है मूल राजदूत इसके काल में मोहम्मद गोरी को भारत का भारत पर आक्रमण हुआ था, जिसने उसे पराजय मिली। यह गोरी की भारत की पहली पराजय थी। भीम द्वितीय इस वंश का अंतिम शासक था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मोढेरा का सूर्य मंदिर बड़ौदा के निकट का निर्माण सोलंकी शासन काल में हुआ था। नेक्स्ट है परमार वंश। मालवा के परमार वंश का स्थापना उपेंद्र कृष्णराज ने की थी। धारा परमार वंश की राजधानी थी। नेक्स्ट है राजा भोज इस वंश का महत्वपूर्ण शासक था, जिसने अपनी राजधानी उज्जैन से बदलकर धारा कर दी। नेक्स्ट है राजा भोज की उपाधि कविराज की थी। उसने भोज, चंपू, श्रृंगार प्रकाश, शब्दानुसार आदि पुस्तकों की रचना की थी। उसने चित्तौड़ में त्रिभुवन नारायण मंदिर की स्थापना की। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं चंदेल वंश। नुन्नुक ने खजुराहो के समय बुंदेलखंड में चंदेल वंश की स्थापना की। नेक्स्ट है वाक्पति का पुत्र जय शक्ति एक प्रसिद्ध शासक था और चंदेल राज उसी के नाम से जेजाक भुक्ति के नाम से जाना जाता था। चंदेल अपनी कला के लिए विश्वविख्यात है। चंदेल कला का केंद्र है कालिंजर उत्तर प्रदेश तथा खजुराहो छतरपुर जिला मध्य प्रदेश। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं चंदेलों ने खजुराहो में करीब तीस मंदिरों का निर्माण करवाया। यह मंदिर जैन और ब्राह्मण धर्म से संबंधित है। यहाँ एक भी बौद्ध मंदिर का निर्माण नहीं हुआ। राजा धंग द्वारा निर्मित विश्वनाथ मंदिर खजुराहो का सबसे अलंकृत मंदिर है। धंग ने जिननाथ एवं वैद्यनाथ मंदिर का भी निर्माण करवाया। कंदरिया महादेव मंदिर एक अन्य प्रसिद्ध मंदिर है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कलचुरी चेदी वंश। चेदी का कलचुरी ठाल मंडल के राजा ने अपनी राजधानी मध्य प्रदेश के जबलपुर के निकट त्रिपुरी में बनवाई थी। नेक्स्ट है कोलकलम प्रथम इस वंश का प्रथम पहला राजा था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है ये अन्य शासक युवराज के दरबार में राजशेखर ने कुछ समय तक निवास किया। कर्णदेव इस वंश का सबसे शक्तिशाली राजा था, जिसने कलिंग पर विजय प्राप्त की और तिलक लिंगाधिपति का उपाधि धारण की। उसने बनारस में कर्णमेघ नामक शैव मंदिर का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट है, विजय सिंह इस वंश का अंतिम शासक था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारत पर अरबों का आक्रमण। तो इसमें पहला फैक्ट है, अरब खलीफा अल वाजिद के आदेश पर मोहम्मद बिन कासिम ने 712 ईस्वी मकरान के रास्ते स्थल मार्ग के सिंध पर हमला किया। यह हमला सर्वप्रथम देवल कराची पर हुआ, जिसमें देवल का पतन हुआ। उसके बाद कासिम ने चाच के बेटे दाहिर पर हमला कर मुल्तान तक के इलाके पर विजय प्राप्त की। दाहिर राबौर के युद्ध में मारा गया। नेक्स्ट, सिंध पर कासिम के आक्रमण का मुख्य उद्देश्य इस्लाम का प्रचार, भारत की आर्थिक संपन्नता एवं साम्राज्य विस्तार की लालसा थी। नेक्स्ट हम लोग टॉपिक देखते हैं भारत पर तुर्कों का आक्रमण। भारत भूमि के भूमि में अंदर तक प्रवेश पाने का श्रेय गजनवी वंश के सुल्तान महमूद को है, लेकिन भारत के राज्य स्थापित करने का श्रेय शाहबंसी वंश के मोहम्मद गोरी को है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं महमूद गजनवी उन्नीस सौ अंठानवे से एक हज़ार तीस ईस्वी। यमनी वंश, जिसने गजनवी वंश के नाम से पुकारा जाता था, ईरान के शासकों की एक शाखा थी। नेक्स्ट है अल्पगीत ने इस वंश का एक स्वतंत्र राज्य स्थापित किया। बाद में उसके दामाद सुखबुद्दीन ने गद्दी संभाली। सुखबुद्दीन के समय से गजनी और हिंदू शाही राज्य का लंबा संघर्ष हुआ, जो सुल्तान महमूद के समय तक चलता रहा, जिसका अंतिम परिणाम हिंदू शाही राज्य का नष्ट होना हुआ। नेक्स्ट है सुखबुद्दीन के मृत्यु के बाद उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में महमूद सत्ताईस वर्ष की अवस्था में गजनी के तख्त पर बैठा और एक हज़ार तीस ईस्वी तक शासन करता रहा। उसने एक हज़ार ईस्वी से लेकर दस सौ सत्ताईस ईस्वी तक भारत पर सत्रह बार आक्रमण किया। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं महमूद के आक्रमण करने के कारण। इसमें पहला कारण है, वह भारत में इस्लाम धर्म की प्रतिष्ठित प्रतिष्ठा को स्थापित करना चाहता था। दूसरा, उसका प्रमुख उद्देश्य भारत की संपत्ति लूटना था। तीसरा, उसका राजनीतिक उद्देश्य पड़ोस के हिंदू राज्य को नष्ट करना था। चौथा, यश की लालसा भी महमूद के आक्रमणों का कारण थी। नेक्स्ट है, महमूद का प्रथम आक्रमण एक हज़ार ईस्वी में था और दूसरा आक्रमण एक हज़ार ईस्वी में हिंदू शाही राजा जयपाल के विरुद्ध था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पेशावर के युद्ध में जयपाल पराजित हुआ और उसने आत्मदाह कर लिया। जयशाह का शासन काबुल व पंजाब क्षेत्र में था और वहंद उसकी राजधानी थी। नेक्स्ट है एक हज़ार नौ ईस्वी में महमूद ने जयपाल के पुत्र आनंदपाल को पराजित किया और दस सौ चौदह ईस्वी में उसने थानेश्वर को लूटा। महमूद एक हज़ार अठारह ईस्वी में कन्नौज पर आक्रमण के लिए आया और आगे चलकर उसने मथुरा और वृंदावन पर आक्रमण किया और अपार संपत्ति लूटी। नेक्स्ट है एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में महमूद ने सोमनाथ गुजरात पर आक्रमण कर भव्य शिव मंदिर को लूटा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं और मंदिर को पूर्णतः नष्ट कर दिया। इस समय यहाँ के शासक भीम प्रथम था। नेक्स्ट फैक्ट है, महमूद का अंतिम अभियान दस सौ सत्ताईस ईस्वी में जाटों के विरुद्ध था। इसकी मृत्यु दस सौ तेईस ईस्वी में हुई। नेक्स्ट है, महमूद के संरक्षण में अलबरूनी, फिरदौसी, उतबी और फर्रुखी आदि विद्वान थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, अलबरूनी की रचना किताब उल हिंद, तारीख हिंद और अरबी भाषा में है। अलबरूनी ने दो संस्कृत पुस्तकों का अरबी में अनुवाद किया, साख कपिल मुनि एवं महाभाष्य पतंजलि। नेक्स्ट शिहाबुद्दीन उर्फ़ मुइजुद्दीन मोहम्मद गौरी। गौरी वंश का उदय बारहवीं शताब्दी के मध्य हुआ। यह तुर्कों का संसबनी वंश था और पूर्वी ईरान से आकर गौड़ प्रदेश में बस गया था। नेक्स्ट फैक्ट है, मोहम्मद गौरी ने बारहवीं शताब्दी में भारत पर आक्रमण किए और यहाँ पर अपने राज्य की स्थापना की। नेक्स्ट है, मोहम्मद गोरी को प्रथम आक्रमण ग्यारह सौ पचहत्तर ईस्वी में मुल्तान पर हुआ। यह आक्रमण गोमत दर्रे से होकर था। इसके बाद उसने उच्च को भी जीत लिया। नेक्स्ट फैक्ट है, ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में गोरी ने गुजरात पर आक्रमण किया, लेकिन मूल राज द्वितीय ने आबू पहाड़ के पास गोरी को हटा दिया। यह भारत में गोरी की पहली पराजय थी। नेक्स्ट है, ग्यारह सौ नवासी ईस्वी में गोरी ने पेशावर को जीता, ग्यारह सौ पचासी ईस्वी में सियालकोट को जीता और ग्यारह सौ छियासी ईस्वी में इसने संपूर्ण पंजाब को जीतकर गजनबी का राजवंश समाप्त कर दिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं तराइन का प्रथम युद्ध। यह युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में भटिंडा के निकट तराइन में हुआ, जिसने पृथ्वीराज तृतीय ने महमूद गोरी को पराजित किया। नेक्स्ट है तराइन का द्वितीय युद्ध। यह युद्ध ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ, जिसने मोहम्मद गोरी विजयी रहा और पृथ्वीराज तृतीय को कैद कर लिया गया और बाद में मृत्युदंड दे दिया गया। नेक्स्ट है चंदावर का युद्ध। यह युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में हुआ, जिसने गोरी ने कन्नौज के शासक जयचंद को पराजित कर उसे मार डाला। नेक्स्ट है ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में गोरी के गुलाम कुतुबुद्दीन ऐबक ने मेरठ और दिल्ली को जीता। ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी से दिल्ली भारत में गोरी के राज्य की राजधानी बन गई। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखते हैं, ऐबक ने ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में अजमेर को जीता और वहाँ पर हिंदू और जैन मंदिरों को नष्ट करके उसके अवशेषों से दिल्ली में कुब्बत उल इस्लाम मंदिर बनवाई। बाद में ग्यारह सौ छियानवे ईस्वी में अजमेर में संस्कृत विश्वविद्यालय के स्थान पर ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद बनवाया। नेक्स्ट फैक्ट है, बारह सौ पाँच ईस्वी में गोरी का अंतिम मुकाबला खोखरी खोखरों के से हुआ। नेक्स्ट मोहम्मद गोरी जब वापस गजनी जा रहा था तब दमयक नामक स्थान पर 15 मार्च 1206 ईस्वी को उसकी हत्या कर दी गई। नेक्स्ट है, बारह सौ छह ईस्वी में गोरी की मृत्यु के बाद ऐबक ने भारत में गुलाम वंश की नींव रखी। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत। तो लेखक है हसन निजामी, ताज उज मारिक, अल बरूनी, तहकीक हिंद, मिन्हाज उर सिराज, तबाक नासरी, अमीर खुसरो, नो सिप्रेज, किरान उल सादेन, खजान उ फुतून, मिताल उल फुतुक, तुगलकनामा, जियाउद्दीन बरनी, तारीख फिरोज शाही, फतवा ए जहानदारी, फिरोज शाह, फुतात ए फिरोज शाही, फिरोज शाह तुगलक, फुतात ए फिरोज शाही, ईसानी, फुतू उज सलालीन, अमीर तैमूर लंग, मलफुजात ए तैमूरी आत्मकथा है, याहिया बिन अहमद, तारीख ए मुबारक शाही, शेख रजकुल्ला, बेकायत ए मुख्ताई और तारीख ए मुस्तकी, अमीर हसन सिज्जी, फजाद उज फुलाद। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं विदेशी यात्रियों के विवरण के बारे में। इब्न तूता तेरह सौ तैंतीस ईस्वी, यह मोरक्को का यात्री था जो मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में भारत में रहा। इसकी रचना रोहेला ने की थी। नेक्स्ट है अब्दुल अब्दुल रजाक ईरानी राजदूत, यह देवराज द्वितीय के शासनकाल में भारत आया। नेक्स्ट है मार्को पोलो इटली तेरहवीं शताब्दी में भारत आया। नेक्स्ट है निकोलो कोटली इटली का पर्यटक है, इसने 1420 ईस्वी में दक्कन का यात्रा की। नेक्स्ट है डोमिंगोज पायज पुर्तगाली यात्री था, यह विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय के समय भारत आया। नेक्स्ट है बारबोसा पुर्तगाली यात्री, इसने विजयनगर के शासन व्यवस्था का विवरण दिया। नेक्स्ट है नूनिज, यह पुर्तगाली घोड़े का व्यापारी था जो विजयनगर दरबार में रहा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं स्मारक के बारे में। तो ऐबक का मकबरा लाहौर में, शेर शाह का मकबरा सासाराम बिहार। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो बार देख ले ताकि आपका रिवीजन हो जाए और यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में आए तो न छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. Hello दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी इन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग मेडाइवल हिस्ट्री के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि एग्जाम में यहाँ से कोई क्वेश्चन है तो न छूटे। आज का टॉपिक हम लोग देखते हैं दिल्ली सल्तनत 1206 से 1526 ईस्वी के बीच का, जिसमें मामलुक सुल्तान के बारे में देखिए 2006 से 1290 ईस्वी तक। तो पहला फैक्ट है, दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत सबसे पहले गुलाम वंश की स्थापना हुई। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं गुलाम वंश या मामलुक वंश की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। नेक्स्ट है कुतुबुद्दीन ऐबक 1206 से 1210 ईस्वी तक है। ऐबक को भारत में तुर्की राज का साम्राज्य संस्थापक माना जाता है। नेक्स्ट फैक्ट है ऐबक का राज्याभिषेक जून 1206 ईस्वी में हुआ। उसने लाहौर को अपनी राजधानी बनाया। नेक्स्ट है 1208 ईस्वी में गौरी के भतीजे गयासुद्दीन महमूद ने ऐबक को दास मुक्ति पत्र देकर उसे सुल्तान की उपाधि प्रदान की। नेक्स्ट है, ऐबक ने न तो अपना नाम खुतबा पढ़वाया, न ही अपने नाम के सिक्के चलवाए। नेक्स्ट है, वह लाखों में दान दिया करता था, इसलिए उसे लाख बख्श कहा जाता था। नेक्स्ट है, ऐबक के दरबार में हसन निजामी एवं फख्र ए महदूबीर रहते थे। नेक्स्ट है, ऐबक ने सूफी संत ख्वाजा कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के नाम पर दिल्ली में कुतुब मीनार बनवाया, जिसे इल्तुतमिश ने पूरा किया। नेक्स्ट फैक्ट है, उसने दिल्ली में कुबाक्त उस इस्लाम और अजमेर में ढाई दिन का झोपड़ा नामक मस्जिद का निर्माण करवाया। नेक्स्ट है, 1210 में चौगान पोलो खेलते समय लाहौर में घोड़े से गिरकर ऐबक की मृत्यु हो गई। नेक्स्ट है, कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु के बाद उसके सरदारों ने उसके पुत्र आराम शाह को लाहौर की गद्दी पर बैठा दिया, लेकिन इल्तुतमिश ने इसे अपदस्थ करके सिंहासन पर अधिकार कर लिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इल्तुतमिश बारह से ग्यारह से बारह सौ छत्तीस ईस्वी। ऐबक ने इल्तुतमिश से अहिनवार युद्ध के दौरान खरीदा था। यह ऐबक का गुलाम एवं दामाद था। नेक्स्ट है, इल्तुतमिश शम्बी वंश शमसी वंश का था एवं इलबारी तुर्क था। नेक्स्ट है, वस्तुतः इल्तुतमिश दिल्ली का वैधानिक सुल्तान था। उसने सुल्तान के पद की स्वीकृति गौर के किसी शासक से नहीं बल्कि खलीफा से प्राप्त की। नेक्स्ट है, उसने दिल्ली की गद्दी के दावेदार ताजुद्दीन यजदोज और नासिरुद्दीन कुबाचा को समाप्त किया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, उसने दिल्ली को अपनी राजधानी बनवाया और अपने नाम के सिक्के चलाए। नेक्स्ट है, उसने 40 गुलाम सरदारों के गुट अर्थात तुर्कान ए चिलगामी के संगठन की स्थापना की। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, इल्तुतमिश की दूरदर्शिता के कारण तुर्क राज मंगोल आक्रमण से बचा रहा। नेक्स्ट है, उसने इक्ता व्यवस्था लागू की। ये पूछता है, ध्यान में रखेंगे। 1226 ईस्वी में बंगाल को जीतकर उसने दिल्ली सल्तनत का इक्ता सूबा बनाया। नेक्स्ट है, इल्तुतमिश ने 1226 ईस्वी में रणथंभौर पर विजय प्राप्त की और परमारों की राजधानी मंदौर मंदसौर पर अधिकार किया। नेक्स्ट है, उसने शुद्ध अरबी सिक्के चलाए, चांदी का टंका और तांबे का जीतल उसी ने आरंभ किया। नेक्स्ट है, इल्तुतमिश की सेना हस्म ए कलम का एवं कलम सुल्तानी कहलाती थी। नेक्स्ट है, इल्तुतमिश ने कुतुब मीनार के निर्माण कार्य को पूरा करवाया, उसे मकबरा निर्माण शैली का जन्मदाता कहा जाता है। उसने दिल्ली में स्वयं का मकबरा भी बनवाया। उसने बदायूं में हौज ए खास, शमसी दरगाह ईदगाह का निर्माण करवाया। नेक्स्ट है, मिनहाज उज सिराज इल्तुतमिश का दरबारी लेखक था। नेक्स्ट है, बारह सौ छत्तीस ईस्वी में बामियान के विरुद्ध अभियान पर इल्तुतमिश बीमार हो गया, जिसके कारण उसे दिल्ली वापस आना पड़ा, जहां अप्रैल 1236 में उसकी मृत्यु हो गई और दिल्ली में उसी के द्वारा निर्मित मकबरे में उसे दफनाया गया। नेक्स्ट है, तुर्क सरदारों ने सुल्तान से शासक के अधिकार छीनकर नायाब या नायाब मामलिकात को सौंप दिए। यह पद एतगीन को दिया गया। नेक्स्ट है, बारह सौ इकतालीस ईस्वी में जब मंगोलों ने पंजाब पर आक्रमण किया, तब तुर्की सरदारों ने बगावत कर बहराम शाह को बंदी बना लिया और बारह सौ बयालीस ईस्वी में उसकी हत्या कर दी। नेक्स्ट है, रजिया बारह सौ छत्तीस से बारह सौ चालीस इल्तुतमिश की मृत्यु के बाद रुकनुद्दीन फिरोज शाह अपने माँ शाह तुर्कान के सहयोग से गद्दी पर बैठा। शाह तुर्कान के अत्याचारों से परेशान होकर जनसमूह द्वारा उसे अपदस्थ किया गया और रजिया को सुल्तान बनाया गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, दिल्ली सल्तनत के इतिहास में रजिया एकमात्र महिला शासिका बनी, वह प्रथम तुर्क महिला शासिका भी थी। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखते हैं, रजिया ने पर्दा त्याग कर पुरुषों की भांति कोट व कुलाब टोपी पहनना शुरू कर दिया। नेक्स्ट है, रजिया ने इतगीन को बायदी का इक्तादार और अल्तुनिया को तबर हिंद भटिंडा का इक्तादार नियुक्त किया। नेक्स्ट है, अल्तुनिया ने 1240 ईस्वी में सरहिंद के विद्रोह कर दिया। अंततः रजिया ने अल्तुनिया से शादी कर ली। 13 अक्टूबर 1240 ईस्वी को मार्ग से कैथल के निकट कुछ डाकुओं ने रजिया और अल्तुनिया की हत्या कर दी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, रजिया की असफलता का मुख्य कारण तुर्की गुलामों की महत्वाकांक्षाएं थी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, मजूद्दीन बहराम शाह 1240 से बयालीस ईस्वी रजिया के तबर हिंद प्रस्थान करने के बाद तुर्क सरदारों ने इल्तुतमिश के तीसरे पुत्र बहराम शाह को सिंहासन पर बैठा दिया। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन मकसूद शाह मंसूद शाह बारह सौ बयालीस से बारह सौ छियालीस ईस्वी मसूद शाह इल्तुतमिश ने पुत्र सुल्तान फिरोज शाह का पुत्र था। इसके शासन में समस्त शक्तियां नायाब के पास थी। नेक्स्ट है, बलबन ने अमीर ए हाजिब का पद प्राप्त करके अपनी शक्ति बढ़ानी शुरू कर दी। नेक्स्ट है, जून बारह सौ छियालीस ईस्वी में बलबन ने मसूद शाह को सिंहासन से हटा दिया। मसूद शाह की मृत्यु कारागार में हुई। नेक्स्ट है, नासिरुद्दीन महमूद बारह सौ छियालीस से बारह सौ छियासठ। नसीरुद्दीन महमूद 10 जून बारह सौ छियालीस ईस्वी को 16 वर्ष की अवस्था में सिंहासन पर बैठा। उसने उसके सुल्तान बनने के समय राज्य शक्ति के लिए जो संघर्ष सुल्तान और उसकी तुर्की सरदारों के मध्य चल रहा था वह समाप्त हो गया। नेक्स्ट है, नासिरुद्दीन के शासनकाल में समस्त शक्ति बलबन के हाथों में थी। बारह सौ उनचास में उसने बलबन को उलूग खां की उपाधि प्रदान की और नायब ए मामिलकात का पद देकर कानूनी रूप से शासन के संपूर्ण अधिकार बलबन को सौंप दिए। नेक्स्ट है, बारह सौ छियासठ ईस्वी में नासिरुद्दीन की मृत्यु होने पर बलबन ने स्वयं को सुल्तान घोषित किया तथा उसका उत्तराधिकारी बना। नेक्स्ट है, गियासुद्दीन बलबन बारह सौ छियासठ से बारह सौ सतासी ईस्वी। बलबन इल्तुतमिश की भांति अलबरी तुर्क था। उसने 20 वर्ष तक वजीर की हैसियत से 22 वर्ष तक सुल्तान के रूप में शासन किया। नेक्स्ट है, रजिया के समय बलबन अमीर ए शिकार के पद पर था। बहराम शाह के समय वह अमीर ए आखुर असुसारा का प्रधान बना। नेक्स्ट है, बलबन ने राज राजत्व सिद्धांत और सुल्तान की प्रतिष्ठा की स्थापना की। बलबन के राजत्व सिद्धांत दो मुख्य विशेषता थी। प्रथम है, सुल्तान का पद ईश्वर के द्वारा प्रदान किया हुआ होता है। दूसरा, सुल्तान का निरंकुश होना आवश्यक है। नेक्स्ट है, बलबन ने 40 तुर्क सरदारों की गुट की समाप्ति की। नेक्स्ट देखते हैं, बलबन ने कई ईरानी परंपराएं जैसे सिजदा, भूमि पर लेटकर अभिवादन और पैबोस सुल्तान के चरणों को चूमना प्रारंभ करवाई। नेक्स्ट है, बलबन ने रक्त और लौह की नीति का पालन किया। नेक्स्ट है, उसने ईरान त्यौहार नौरोज को भी आरंभ किया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, वह स्वयं को फिरदौस के शाहनामा में वर्णित अफरासियाब वंश का बताता था। नेक्स्ट है, बलबन ने एक पृथक सैन्य विभाग दीवान अर्ज की स्थापना की। नेक्स्ट है, बलबन ने जील ए इलाही ईश्वर का प्रतिबिंब की उपाधि धारण की थी। नेक्स्ट है, कैकुबाद और सजाउद्दीन क्यूमर्स बारह सौ सतासी से नब्बे ईस्वी। बलबन ने अपनी मृत्यु से पहले अपने बड़े पुत्र मुहम्मद के पुत्र कैसुरब को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया, लेकिन तुर्क ने सरदारों ने उसे मुल्तान ए प्रांतीय प्रांतीय शासक बना दिया। नेक्स्ट है, दिल्ली के कोतवाल फखरुद्दीन मोहम्मद ने एक षड्यंत्र के तहत बलबन के दूसरे पुत्र बुगराखा के पुत्र कैकुबाद को सुल्तान बना दिया। नेक्स्ट है, कुछ समय बाद कैकुबाद लकवाग्रस्त हो गया और तुर्क सरदारों ने उसके अबोध पुत्र क्यूमर्स को सिंहासन पर बैठा दिया। नेक्स्ट है, बारह सौ नब्बे ईस्वी में जलालुद्दीन खिलजी के खिलजी ने समुद्दीन क्यूमर्स की हत्या कर दी और एक नए खिलजी वंश की स्थापना। नेक्स्ट टॉपिक हम लोग देखते हैं, खिलजी वंश 1290 से 1320 ईस्वी। भारत आने से पूर्व खिलजी जाति अफगानिस्तान से हेलमंद नदी के घाटी में प्रवेश प्रदेश में रहती थी। दिल्ली के सिंहासन पर खिलजी वंश का आधिपत्य हो जाने से भारत में तुर्कों की श्रेष्ठता समाप्त हो गई। इसके साथ ही शासन में भारतीय और गैर तुर्क मुसलमानों का प्रभाव बढ़ गया। नेक्स्ट है, जलालुद्दीन फिरोज शाह खिलजी बारह सौ नब्बे से छियानवे। जलालुद्दीन खिलजी वंश का संस्थापक था। उसने किलखड़ी कुलागढ़ी को अपनी राजधानी बनाई थी।
नेक्स्ट है, सुल्तान बनने के समय जलालुद्दीन सत्तर वर्ष का था। यही कारण था कि वह उदार और सहिष्णु बन गया था। नेक्स्ट है, इसके शासनकाल में तीन प्रमुख विद्रोह हुए। पहला, मलिक छज्जू का विद्रोह। दूसरा, ताजुद्दीन कुची का षड्यंत्र। तीसरा, सिद्दी मौला का षड्यंत्र, जिसे बाद में फांसी दे दी गई। नेक्स्ट, जलालुद्दीन ने के समय सबसे महत्वपूर्ण घटना अलाउद्दीन का देवगिरी का आक्रमण था। रामचंद्र देवगिरी का शासक था। नेक्स्ट, अमीर खुसरो और हसन देहलवी जलालुद्दीन के दरबार में रहते थे। नेक्स्ट है, बीस जुलाई बारह सौ छियानवे को अलाउद्दीन के इशारे पर इख्तियारुद्दीन रोहद द्वारा छलपूर्वक जलालुद्दीन का वध कर दिया गया। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन खिलजी बारह सौ छियानवे से तेरह सौ सोलह ईस्वी। अलाउद्दीन के बचपन का नाम अली या गुरसब था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, सुल्तान बनने से पहले अलाउद्दीन अमीर तुजुक के पद पर था। बारह बाईस अक्टूबर बारह सौ छियानवे को अलाउद्दीन ने दिल्ली में प्रवेश किया, जहां बलबन ने लाल महल में अपना राज्याभिषेक कराया और दिल्ली का सुल्तान बना और सिकंदर सानी की उपाधि धारण की। नेक्स्ट है साम्राज्य विस्तार। अलाउद्दीन की आकांक्षा साम्राज्यवादी थी। उत्तर भारत के राज्यों के प्रति उसकी नीति राज विस्तार की थी, जबकि दक्षिण भारत में वह राज्यों से अपनी अधीनता स्वीकार करवाकर वार्षिक कर लेकर ही संतुष्ट था। नेक्स्ट हम लोग विजय अभियान देखें। उत्तर भारत, गुजरात, रणथंभौर, चित्तौड़, मालवा, धार, चंदेरी, सिवाना, जालौर। नेक्स्ट दक्षिण भारत, देवगिरी, वारंगल, द्वार समुद्र, मालाबार। नेक्स्ट है मलिक मोहम्मद जायसी की रचना पद्मावत के अनुसार अलाउद्दीन के चित्तौड़ अभियान का कारण वहां के शासक राणा रतन सिंह की पत्नी पद्मा पद्मिनी को प्राप्त करना था। नेक्स्ट है मलिक काफूर। अलाउद्दीन के दक्षिण भारत की विजय का प्रमुख श्रेय उसके नायब मलिक कफूर को है। उसने 1307 ईस्वी में सर्वप्रथम देवगिरी पर आक्रमण कर वहां के शासक रामचंद्र देव को पराजित किया। इसके बाद काफूर ने तेलंगाना पर आक्रमण किया। वहां के शासक प्रताप रुद्रदेव ने आत्मसमर्पण कर मलिक कपूर को कोहिनूर का हीरा सौंपा, जिसे मालिक ने मलिक ने अलाउद्दीन को सौंपा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अलाउद्दीन का राजस्व सिद्धांत। अलाउद्दीन ने धर्म और धार्मिक वर्ग को शासन के हस्तक्षेप नहीं करने दिया। उसने खलीफा से अपने सुल्तान के पद की स्वीकृति लेने की आवश्यकता नहीं समझी। इसी प्रकार उसने शासन में न तो इस्लाम के सिद्धांतों का सहारा लिया, न ही उलेमा वर्ग की सलाह ली और न ही खलीफा के नाम का सहारा लिया। अलाउद्दीन निरंकुश राजतंत्र में विश्वास करता था। इसकी प्रशासनिक व्यवस्था हम लोग देखें तो अलाउद्दीन व्यक्ति की योग्यता पर बल देता था। उसने गुप्तचर विभाग को संगठित किया। इस विभाग का मुख्य अधिकारी वरीद मामूलिक था। अलाउद्दीन का मंत्री परिषद हम लोग देखें, दीवान वजारत, वजीर मुख्यमंत्री, दीवान इंसा, शाही आदेशों का पालन करवाना, दीवान आडित, सैन्य मंत्री, दीवान रसालत, विदेश विभाग।
राजस्व कर एवं लगान व्यवस्था। अलाउद्दीन ने लगान खराज पैदावार को एक बटा दो भाग निर्धारित किया। वह पहला सुल्तान था जिसने भूमि को नापकर लगान वसूल करना आरंभ किया। इसके लिए बिस्वा को एक इकाई माना गया। वह लगान को गल्ले के रूप में लेना पसंद करता था। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन ने दो नए कर लगाए, मकान कर घरई और चराई कर चरई। नेक्स्ट है, अपनी व्यवस्था को लागू करने के लिए अलाउद्दीन ने एक पृथक विभाग दीवान मुख्य खराज स्थापित किया। नेक्स्ट है, खालसा भूमि सुल्तान की भूमि, इस भूमि से लगान राज द्वारा वसूला जाता था। सैन्य सैनिक व्यवस्था, अलाउद्दीन ने केंद्र में एक बड़ी और स्थायी सेना रखी जिसे वह नगद वेतन देता था। ऐसा करने वाला वह दिल्ली का पहला सुल्तान था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, केंद्र में अनुभवी सेना नायक थे जिन्हें कोतवाल कहा जाता था। नेक्स्ट है, सेना की इकाइयों का विभाजन हजार, सौ और दस आधारित था, जो खाने मलिकों, अमीरों और सिपहसालारों के अंतर्गत थे। नेक्स्ट है, दस हजार की सैनिक टुकड़ियों को तुमन कहा जाता था। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन ने सैनिकों को हुलिया लिखने और घोड़ों को दागने की नवीन प्रथा आरंभ की। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बाजार व्यवस्था। अलाउद्दीन की बाजार व्यवस्था का मुख्य कारण सैनिकों के वेतन में कमी करना न होकर वस्तुओं के मूल्यों को बढ़ने से रोकना था। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन ने प्रत्येक वस्तु के लिए अलग अलग बाजार निश्चित किए। गल्ले के लिए मंडी, कपड़े के लिए सराय ए आदिल, घोड़ा, गुलाम व मवेशी बाजार एवं सामान्य बाजार। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सभी व्यापारियों को सहना ए मंडी के दफ्तर में अपने को पंजीकृत कराना पड़ता था। केवल पंजीकृत व्यापारी ही किसानों के गल्ला खरीद सकते थे। नेक्स्ट है, सट्टेबाजी, चोर बाजारी कानून को भंग करने वाले को कठोर दंड दिया जाता था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बाजार के नियंत्रण के लिए अधिकारी, दीवान ए रियासत बाजार पर नियंत्रण रखना, सहना ए मंडी बाजार अधीक्षक, सराय अंडल न्याय के लिए बरीद ए मंडी बाजार निरीक्षक, मुन हियांस गुप्तचर। बहुमूल्य वस्तु खरीदने के लिए दीवान रियासत का या सहना के मंडी की आज्ञा लेनी पड़ती थी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अन्य तत्व। अलाउद्दीन ने कुतुब मीनार के निकट अलाई दरवाजा, कुक्स ए सीरी, सीरी नामक शहर, हौज ए अलाई तालाब और हजार खंबा महल का निर्माण करवाया था। उसने डाक व्यवस्था लागू की थी। नेक्स्ट है, उसका अंतिम अधिनियम परवाना नवीस परमिट देने वाले अधिकारी की नियुक्ति थी। नेक्स्ट है, अलाउद्दीन ने खम्स युद्ध में लूट का हिस्सा के चार बटा पाँच भाग पर राज्य का नियंत्रण और एक बटा पाँच भाग पर सैनिकों का नियंत्रण कर दिया। अलाउद्दीन की मृत्यु पाँच जनवरी तेरह सौ सोलह ईस्वी को हुई। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कुतुबुद्दीन मुबारक शाह खिलजी तेरह सौ सोलह से बीस तेरह सौ बीस ईस्वी इसने स्वयं को खलीफा घोषित किया। ऐसा करने वाला वह सुल्तान पहला सुल्तान था।
नेक्स्ट फैक्ट है, उसने नग्न स्त्री पुरुष की संगत पसंद था। मुबारक शाह के बाद नसरुद्दीन खुसरवा शाह 15 अप्रैल से 7 सितंबर 1320 ईस्वी शासक बना। वह प्रथम भारतीय मुसलमान था जो दिल्ली का शासक बना। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे ध्यान रखेंगे। तो आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. Hello दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी इन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग medieval के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि आपका कोई क्वेश्चन यहाँ से ना छूटे। आज का टॉपिक है तुगलक वंश 1320 से 1414 ईस्वी। इसमें पहला है गियासुद्दीन तुगलक 1320 से 1325। इसके बारे में हम लोग देखें तो पहला फैक्ट है, गियासुद्दीन तुगलक ने तुगलक वंश की स्थापना की थी। तुगलक किसी वंश का नाम नहीं था। गियासुद्दीन का नाम गाजी तुगलक अथवा गाजीबेग तुगलक था। इस कारण उसके उत्तराधिकारियों को भी तुगलक पुकारे जाने लगा। नेक्स्ट है, गियासुद्दीन ने उदारता की नीति अपनाई, जिसे बर्नी ने रमजोनियम अथवा मध्यमपंथी नीति कहा है। नेक्स्ट है, उसने सिंचाई व्यवस्था दुरुस्त करवाई और नहरों का निर्माण करवाया। इससे किसानों और राज्य की आर्थिक नीति में सुधार हुआ। नेक्स्ट है, उसकी डाक व्यवस्था श्रेष्ठ थी, उन्हें न्याय व्यवस्था में सुधार किए। नेक्स्ट है, उसने तुगलकाबाद नामक शहर की स्थापना की थी। नेक्स्ट है, गियासुद्दीन ने सरकारी कर्मचारियों को राजस्व वसूली में हिस्सा न देकर उन्हें कर मुक्त जागीरी दी। नेक्स्ट है, चिश्ती संत निजामुद्दीन औलिया के साथ उसके संबंध कटुतापूर्ण थे। जब गियासुद्दीन बंगाल अभियान से लौट रहा था तो उसने दिल्ली आने से पहले ही औलिया को दिल्ली छोड़कर जाने को कहा। यह सुनकर निजामुद्दीन औलिया ने कहा था, हुनुज ए दिल्ली दुरुस्त, अर्थात दिल्ली अभी दूर है। गियासुद्दीन अब अफगानपुर नामक गांव में विश्राम कर रहा था तो लकड़ी के महल की छत गिर जाने से उनकी मृत्यु हो गई। इब्न बतूता के अनुसार गियासुद्दीन तुगलक की मृत्यु का कारण मोहम्मद बिन तुगलक मोहम्मद बिन तुगलक का षड्यंत्र था। उसे उसके द्वारा तुगलकाबाद में बनाए गए कब्र में दफन दफनाया गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मोहम्मद बिन तुगलक 1325 से तेरह सौ इक्यावन। इसकी व्याख्या है, मोहम्मद बिन तुगलक का नाम जानुखा था। उसने उलूग खां की उपाधि धारण की थी। उसे गियासुद्दीन का पुत्र था। नेक्स्ट फैक्ट है, उसके शासनकाल में 1333 ईस्वी में मोरक्को का यात्री इब्न बतूता भारत आया था, जिसे दिल्ली का काजी नियुक्त किया गया। उसने 1342 ईस्वी में इब्न बतूता को अपना दूत बनाकर चीन भेजा। नेक्स्ट है, उसने अपने सिक्कों पर अल सुल्तान जिल्ली इला सुल्तान ईश्वर की छाया है अंकित कराया।
नेक्स्ट है, उसके शासनकाल में साम्राज्य तेईस प्रांतों में बटा हुआ था। कश्मीर और आधुनिक बलूचिस्तान को छोड़कर पूरा हिंदुस्तान दिल्ली सल्तनत के नियंत्रण में था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं प्रशासनिक परिवर्तन, जिसमें पहला है वह दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जिसने योग्यता के आधार पर पद देना आरंभ किया और भारतीय मुसलमानों एवं हिंदुओं को सम्मानित पद प्रदान किए। नेक्स्ट है, उसने दोआब में कर वृद्धि की। नेक्स्ट है, उसने कृषि की उन्नति के लिए एक नया विभाग खोला और एक नया मंत्री अमीर ए कोही नियुक्त किया। नेक्स्ट है, राजधानी परिवर्तन 1326 से 27 ईस्वी, उसने दिल्ली से 1500 किलोमीटर दूर अपनी राजधानी देवगिरी स्थानांतरित की तथा देवगिरी का नया नाम दौलताबाद रखा। उसकी यह यह योजना असफल हुई, जिससे प्रशासन तंत्र के साथ राजस्व का भारी नुकसान हुआ। नेक्स्ट है सांकेतिक मुद्रा तेरह सौ उनतीस से तीस ईस्वी, मोहम्मद तुगलक एक और असफल योजना थी जो प्रतीक मुद्रा का चलन आरंभ कराना। उस समय चांदी के सिक्कों को टंका और तांबे के सिक्कों को जीतल कहा जाता था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से ध्यान रखेंगे, क्वेश्चन एग्जाम में पूछता है। इस मुद्रा का चलन अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर चांदी की कमी का सामना करने के लिए किया गया था। उसने तांबे और पीतल के सिक्के चलवाए। इससे पहले चीन में कुबल कुबलई खां के समय सांकेतिक मुद्रा का चलन सफलतापूर्वक किया गया था। नेक्स्ट है मोहम्मद तुगलक के अभियान। इसमें पहला है उसके काल में एकमात्र मंगोल आक्रमण तेरह सौ अट्ठाईस से उनतीस ईस्वी में अलाउद्दीन तर्मासिरीन के नेतृत्व में हुआ था। दूसरा है मोहम्मद तुगलक ने खुरासान अफगानिस्तान को जीतने की योजना बनाई जो कार्य रूप में परिणत न की जा सकी और सुल्तान ने सेना में को भंग कर दिया। नेक्स्ट है मोहम्मद तुगलक ने तेरह सौ सैंतीस से अड़तीस ईस्वी में कुराचिल अभियान किया, जिसका उद्देश्य उन पहाड़ी राज्यों को अपनी अधीनता में लाना था जहां अधिकांश विद्रोहियों को शरण प्राप्त होती थी। वह स्थान आधुनिक हिमाचल प्रदेश में कुमाऊं जिले में था। इस आक्रमण से सुल्तान की सैन्य शक्ति दुर्बल हुई। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मोहम्मद बिन तुगलक के काल में प्रमुख विद्रोह, जिसमें पहला है गुलबर्गा के निकट सागर की जागीरदार बहाउद्दीन गुस्तापक का विद्रोह। दूसरा मुल्तान ए सूबेदार बहरान आइफा उप किस्लू खां का विद्रोह। तीसरा तेरह सौ सैंतीस से अट्ठाईस में बंगाल का विद्रोह। चौथा सुनम और सामना करा बीदर अवध के विद्रोह। पांचवा तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में विजयनगर का विद्रोह। छठा तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में देवगिरी के विद्रोह और बहमनी राज्य का नींव। नेक्स्ट है उसने नियामुद्दीन औलिया के कब्र पर मकबरे का निर्माण करवाया था। उसने तुगलकाबाद के पास आलिदाबाद नामक दुर्ग बनवाया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं उसने सतपला बांध और बिजली महल का भी निर्माण कराया था। इसकी मृत्यु एक विद्रोह के दमन के दौरान थट्टा सिंध में मोहम्मद बिन तुगलक बीमार हो गया और 20 मार्च उन्नीस तेरह सौ इक्यावन ईस्वी को इसकी मृत्यु हो गई। बयाउद्दीन बदायूनी के अनुसार सुल्तान को उसकी प्रजा से प्रजा को अपनी सुल्तान से मुक्ति मिल गई। ये बदायूनी का कथन था। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में पूछता है, इसे ध्यान रखेंगे।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फिरोज शाह तुगलक तेरह सौ इक्यावन से तेरह सौ अट्ठासी ईस्वी। इसमें पहला है, जिस समय मोहम्मद बिन तुगलक की मृत्यु हुई तब फिरोज उसके साथ था। 22 मार्च तेरह सौ इक्यावन ईस्वी फिरोज सुल्तान बना। फिरोज मोहम्मद बिन तुगलक का चचेरा भाई था। नेक्स्ट है फिरोज का आंतरिक शासन, राजस्व व्यवस्था। फिरोज ने इस्लामी कानूनों के आधार पर केवल चार कर लगाए थे। खराज, लगान, खम्स युद्ध में लूटे गए धन का एक बटा पाँच भाग, जजिया हिंदुओं पर धार्मिक कर और जकात आय में ढाई प्रतिशत जो मुसलमानों से लिया जाता था उन्हीं के हित में व्यय किया जाता था। उसने चौबीस कष्टदायक कारों को समाप्त करों को समाप्त किया। नेक्स्ट है फिरोज ने हब्स ए सर्व नामक सिंचाई कर लगाया जो उपज का एक बटा दस भाग होता था। नेक्स्ट है फिरोज ने तकाबित ऋण माफ कर दिया। उसके समय लगान पैदावार का एक बटा पाँच भाग से एक बटा तीन भाग था। उसने ससगनी नामक सिक्का चलाया। नेक्स्ट है अफीम के अनुसार अफीम के अनुसार सुल्तान ने अद्दा और बिक नामक तांबा और चांदी निर्मित सिक्का चलाया। नेक्स्ट दूसरा है सिंचाई व्यवस्था। फिरोज ने पांच बड़े नहरों का निर्माण कराया। इसमें यमुना नदी से हिसार तक 150 मील लंबी नहर थी। उसने सिंचाई और यात्रियों की सुविधा के लिए 150 कुएं खुदवाए। नेक्स्ट है नगर और सार्वजनिक निर्माण कर। फिरोज ने फतेहाबाद, हिसार, फिरोजपुर और फिरोजाबाद नगर बसाए। उसने दिल्ली में फिरोज शाह कोटला कहलाने वाला नगर बहुत पसंद था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं उसने मोहम्मद बिन तुगलक जूना खा की याद में जौनपुर नगर की स्थापना की। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखेंगे। फिरोज ने ताश, घड़ियाल और जलघड़ी नामक भी जलघड़ी का भी निर्माण कराया था। नेक्स्ट है उसने अशोक के दो स्तंभों को दिल्ली मंगाया। इनमें एक मेरठ और दूसरा टोपरा पंजाब से लाया गया था। नेक्स्ट फैक्ट है फिरोज ने कुतुब मीनार कुतुब मीनार की चौथी मंजिल के स्थान पर दो और मंजिलें का निर्माण कराया। इस प्रकार कुतुब मीनार अब पांच मंजिला बन गई है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं परोपकारी कार्य। उसने दीवान ए खैरात विभाग स्थापित किया जो मुसलमान अनाथ स्त्रियों और विधवाओं की आर्थिक सहायता देता था। नेक्स्ट है उसने दिल्ली के निकट एक खैराती अस्पताल दार उ सफ़ा स्थापित किया। नेक्स्ट है फिरोज ने दीवान ए इस्ताक इस्ताह की स्थापना की जो मृत सैनिकों के आश्रितों को मदद देने में संबंधित था। नेक्स्ट है इसने गुलामों के लिए एक पृथक विभाग दीवान ए बदगान बनाया। शिक्षा हम लोग देखें तो फिरोज विद्वानों का सम्मान करता था। उसके दरबार में बरनी एवं शमसी सिराज आसिफ अफीफ जैसे विद्वान निवास करते थे। प्रमुख पुस्तकें और लेखक है फतवा ए जहानदारी बरनी के द्वारा, तारीख फिरोज शाही बरनी, तारीख फिरोज शाही सम ए सिराज अफीफ, फुतुहात ए फिरोज शाही, फिरोज शाह तुगलक आत्मकथा है। नेक्स्ट हम लोग देखें तो उसने ज्वालामुखी मंदिर के पुस्तकालय से प्राप्त 138 ग्रंथों में से कुछ का फारसी में अनुवाद कराया, जिसमें एक का नाम दियाले फिरोज शाही था और नक्षत्र विज्ञान से संबंधित था। नेक्स्ट हम लोग धार्मिक नीति देखें। फिरोज ने राज्य के शासन व्यवस्था में इस्लाम के कानूनों और उलेमा वर्ग को प्रधानता दी। नेक्स्ट है, वह सूफी संत बाबा फरीद का अनुयायी था। नेक्स्ट है, वह बहुसंख्यक हिंदुओं के प्रति कठोर था। फिरोज ने खलीफा से दो बार अपने सुल्तान के पद से स्वीकृति ली और अपने को खलीफा का नया पुकारा। अन्य तथ्य देखें, आधुनिक इतिहासकार एलिफिंस्टन ने फिरोज को सुल्तान सल्तनत युग का अकबर कहा। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, फिरोज की मृत्यु सितंबर अठारह तेरह सौ अठासी में हुई। नेक्स्ट है, नासिरुद्दीन मोहम्मद तेरह सौ चौरानवे से चौदह सौ बारह ईस्वी। यह तुगलक वंश का अंतिम शासक था। उनका, उसका शासन दिल्ली तक ही सीमित था। इसके शासनकाल में मंगौर तैमूर लंग ने तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ध्यान रखेंगे। नसीरुद्दीन की मृत्यु चौदह सौ बारह ईस्वी में हुई, जिसके बाद तुगलक वंश का शासन समाप्त हो गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं चौदह सौ बारह ईस्वी में दौलत खां लोधी सुल्तान बना, परंतु खिज्र खां ने दिल्ली पर आक्रमण किया, उसे परास्त कर स्वयं चौदह सौ चौदह ईस्वी में दिल्ली सिंहासन पर बैठकर एक नवीन राजवंश सैयद वंश की स्थापना की। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए, कोई क्वेश्चन यहाँ से ना छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you. Hello दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी इन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग मेडाइवल के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में आए तो ना छूटे। आज का टॉपिक है सैयद वंश, चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी। इससे रिलेटेड फैक्ट देखिए, सैयद वंश का संस्थापक खिज्र खां चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्कीस ईस्वी था। उसने सुल्तान की उपाधि ग्रहण नहीं की थी, बल्कि रैयत ए आला की उपाधि से संतुष्ट था। वह तैमूर के पुत्र शाहरुख को नियंत्रण भेंट और राजस्व भेजता था। उसने कई वर्षों तक शाहरुख के नाम का खुतबा भी पढ़ा। उनकी मृत्यु 20 मई 1421 को दिल्ली में हुई। खिज्र खां ने अपने पुत्र मुबारक शाह 1421 से चौदह सौ चौंतीस ईस्वी को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। उसने शाह की उपाधि धारण की। उसने अपने नाम के सिक्के चलाए। उसने उसने यमुना के किनारे मुबारकबाद बसाया। उसने तत्कालिक विद्वान याहिया सरहिंदी को संरक्षण प्रदान किया, जिसके जिसने उस समय इतिहास तारीख मुबारक शाही को लिखा। मुबारक शाह सैयद शासकों में योग्यतम शासक था। इस वंश का अंतिम शासक अलाउद्दीन आलम शाह 1445 से चौदह सौ इक्यावन ईस्वी था। बहलोल लोदी ने चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में अपदस्थ कर दिल्ली पर लोदी वंश की स्थापना की। सैयद वंश का शासन केवल सैंतीस वर्षों तक रहा।
अब हम लोग देखते हैं लोधी वंश चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस, जिसमें पहला है बहलोल लोधी ने दिल्ली में लोधी वंश की स्थापना की। मध्यकालीन भारत में प्रथम अफगान राज्य का स्थापना स्थापना लोधियों ने की। बहलोल लोधी चौदह सौ इक्यावन से चौदह सौ नवासी दिल्ली की गद्दी पर बैठने वाला प्रथम अफगान शासक बहलोल लोधी था। वह बहलोल शाह गाजी के नाम से दिल्ली में सिंहासन पर बैठा। वह अफगानों की एक महत्वपूर्ण शाखा सालू खेल से संबंधित था। उसकी महत्वपूर्ण सफलता जौनपुर राज्य के दिल्ली सल्तनत में मिलाना था। नेक्स्ट है बहलोल ने बहलोली सिक्के चलाए जो अकबर के पहले तक उत्तर भारत में विनिमय और मुख्य साधन बना रहा। नेक्स्ट है वह अमीरों को मसदन ए अली पुकारता था। नेक्स्ट है उसका अंतिम आक्रमण ग्वालियर पर हुआ। ग्वालियर से वापस जाते हुए जलाली के निकट जुलाई चौदह सौ नवासी ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। नेक्स्ट हम लोग देखें सिकंदर लोधी अठारह चौदह सौ नवासी से पंद्रह सौ सत्रह ईस्वी। बहलोल की मृत्यु के बाद उसका पुत्र निजाम खां सुल्तान सिकंदर शाह के नाम से सत्रह जुलाई चौदह सौ नवासी को दिल्ली का शासक बना। नेक्स्ट है उसने आगरा का नबीर नगर बसाया, जहाँ पर बादलगढ़ का किला का निर्माण कराया। पंद्रह सौ छः ईस्वी में आगरा सिकंदर लोधी का राजधानी बनी। नेक्स्ट है सिकंदर लोधी गुल रुखी के नाम से फारसी में कविता लिखता था। उसके उसके समय गायन विद्या में एक श्रेष्ठ ग्रंथ लज्जत ए सिकंदर शाही की रचना हुई। नेक्स्ट है उसने एक आयुर्वेद ग्रंथ का फारसी में अनुवाद कराया जिसका नाम फरहद सिकंदरी रखा था। नेक्स्ट है उसने नाप के लिए पैमाना गज सिकंदरी प्रारंभ किया जो तीस इंच का होता था। सिकंदर ने अनाज पर जकात लेना बंद करवाया। उसने ब्राह्मणों से जजिया लेना पुनः शुरू किया। उसने नगरकोट के ज्वालामुखी की मूर्ति को तोड़कर उसके टुकड़ों को मांस तौलने के लिए कसाईयों को दे दिया। उसने मुहर्रम में ताजिए निकालना भी बंद कर दिया था और मुस्लिम स्त्रियों की पीरों और संतों की मज़ारों पर जाने से रोक दिया। नेक्स्ट है सिकंदर लोली लोधी की मृत्यु 21 नवंबर 1517 ईस्वी को आगरा में हुई। नेक्स्ट है इब्राहिम लोधी 1517 से 1526। इब्राहिम लोधी सिकंदर लोधी का पुत्र था जो लोधी वंश का अंतिम शासक था। प्रमुख अफगान सरदार दौलत खां लोधी पंजाब का सूबेदार और इब्राहिम लोधी के चाचा आलम खां ने इब्राहिम की सत्ता को समाप्त करने के उद्देश्य से काबुल के शासक बाबर को भारत पर आक्रमण करने के लिए आमंत्रित किया। नेक्स्ट है 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ, जिसमें इब्राहिम की पराजय हुई, वह युद्ध स्थल में मारा गया। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखें, इब्राहिम लोधी की मृत्यु लोधी वंश के दिल्ली सल्तनत समाप्त हुआ और भारत में मुगल सत्ता की समाप्त हुई।
अब हम लोग देखिए अमीर खुसरो। अमीर खुसरो का जन्म पंद्रह सौ सॉरी बारह सौ तिरपन ईस्वी में उत्तर प्रदेश के एटा ज़िले के पटियाली नामक स्थान पर हुआ था। उनका पुत्र का नाम, पूरा नाम था, सॉरी, उनका पूरा नाम था अबुल हसन यामुद्दीन खुसरो। उसके कुल नौ सुल्तानों का शासनकाल देखा। यह निजामुद्दीन औलिया का शिष्य था। अमीर खुसरो ने खड़ी बोली के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उसने फारसी काव्य शैली सबक ए हिंदी, हिंदुस्तानी शैली को जन्म दिया। वह स्वयं को तोता ए हिंद कहता था। अमीर खुसरो ने भारतीय बिना ईरानी तंबूरे को मिलाकर सितार बनाया। नेक्स्ट हम लोग देखिए सल्तनत कालीन शासन व्यवस्था के बारे में। तो केंद्रीय शासन केंद्रीय शासन का प्रधान सुल्तान होता था। उत्तराधिकारी का कोई निश्चित नियम नहीं था। प्रमुख अधिकारी एवं उनके कार्य हैं वजीर, प्रधानमंत्री, राजस्व विभाग, दीवान ए विराजत का वजारत का प्रधान, आरिज ए मुबालिक, सेना विभाग, दीवान ए अर्ज़ का प्रधान, दबीर ए खास अमीर मुंशी, शाही पत्र व्यवहार विभाग, दीवान ए ईसा का प्रधान, दीवान रसालत, विदेश वार्ता और कूटनीतिक संबंधों का देखभाल करने वाला अधिकारी, सदर उस सुदूर धर्म विभाग का प्रधान, काजी उल कजात न्याय विभाग का प्रधान, वरीद ए ममालिक गुप्तचर विभाग का प्रधान, अमीर ए आकुर अश्वशाला का प्रमुख, मुंसिफ ए ममालिक महालेखाकार, अमीर ए मजलिस शाही उत्सवों का प्रबंधन करता, खाजीन आर्य का संघर्ष संग्रहकर्ता। नेक्स्ट हम लोग देखिए प्रमुख विभाग और उनके कार्य, दीवान वजारत वित्त विभाग, दीवान अर्ज़ सैन्य विभाग। नेक्स्ट हम लोग देखिए दीवान ए मुस्तखराज राजस्व विभाग, दीवान ए ईसा पत्राचार विभाग, दीवान ए रसालत विदेश विभाग, दीवान ए खैरात दान विभाग, दीवान ए अमीर कृषि विभाग, दीवान ए बंदगाह दासों का विभाग, दीवान ए अस्हाक पेंशन विभाग, दीवान ए वक्फ व्यय विभाग। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, हमेशा ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखें कर व्यवस्था। दिल्ली सुल्तानों के लिए कुछ विशेष कर इस प्रकार थे। उस्र मुसलमानों के लिए लिया जाने वाला भूमि कर, खराज गैर मुसलमानों पर भूमि कर, खम्स लूट में प्राप्त धन इसके एक बटा पाँच भाग पर सुल्तान का अधिकार एवं चार बटा पाँच भाग पर सैनिकों और अन्य अधिकारियों का अधिकार होता था। लेकिन फिरोज शाह तुगलक को छोड़कर सभी सुल्तानों को चार बटा पाँच भाग स्वयं अपने लिए रखा। जकात मुसलमानों पर धार्मिक कर, जजिया गैर मुसलमानों जिम्मी पर धार्मिक कर। सेना का दशमलव प्रणाली, सरखेल दस घुड़सवारों का प्रधान, सिपल सलार दस सरखेलों का प्रधान, अमीर दस सिपल सलारों का प्रधान, मलिक दस अमीरों का प्रधान, खान दस मलिकों का प्रधान, सुल्तान सभी खानों का प्रधान।
नेक्स्ट हम लोग देखें इक्ताओं का शासन प्रांत को, प्रांतों को इक्ता का नाम से पुकारा जाता था। इक्ताओं को सिक्कों के में विभाजित किया गया, जिसका प्रमुख एक सैनिक अधिकारी सिकदार होता था। सिक्कों को परगना में विभाजित किया जाता था, जिसका मुख्य अधिकारी आमिल होता था। नेक्स्ट फैक्ट है, शासन सबसे छोटी इकाई गांव थी, जहां पर खुद भूस्वामी और भूमिदत्त मुखिया मुख्य अधिकारी थे। प्रांतीय या सूबे के स्तर के अधिकारियों को वली, मुक्ता, अमीर व मलिक पुकारा जाता था। नेक्स्ट, अलाउद्दीन खिलजी के समय दीवान वजारत में इक्ताओं की आय पर अपना नियंत्रण रखा और अंततः इक्ता प्रथा को समाप्त किया। फिरोज तुगलक ने इक्ता प्रथा को दोबारा शुरुआत की थी। कारखाना दिल्ली सुल्तानों ने विभिन्न वस्तुओं के उत्पादन के लिए अनेक कारखाने खोले थे। इन कारखानों में बनने वाले वस्तुएं अमीर और अन्य धनवान व्यक्तियों को बेची जाती थी, जिससे सुल्तान की आय में वृद्धि होती थी। अफीफ के अनुसार दो तरह के कारखाने थे। रातबी, इसमें काम करने वाले व्यक्तियों को निश्चित वेतन दिया जाता था। गैर रातिबी, यहाँ काम के अनुसार धन दिया जाता था। प्रत्येक कारखाने की देखभाल के लिए मुस्तरिफ नामक एक अधिकारी होता था और सभी मुस्तरफी के ऊपर एक प्रधान मुस्तरफित होता था। नेक्स्ट हम लोग देखें प्रांतीय राज्य के बारे में, तो मोहम्मद बिन तुगलक के असफल योजनाओं और प्रशासनिक विफलता के कारण साम्राज्य का विघटन होने लगा। इसके परिणाम स्वरूप भारत के विभिन्न क्षेत्रों में स्वतंत्र प्रांतीय राज्यों का उदय हुआ। इसमें उत्तर भारत में जौनपुर, मालवा, कश्मीर, मारवाड़ आदि एवं दक्षिण भारत में माबर, खानदेन, बहमनी, विजयनगर प्रमुख थे। कश्मीर के बारे में देखें, कश्मीर में हिंदू राज्य की स्थापना सुदेव ने तेरह सौ एक ईस्वी में की थी। यहाँ हिंदू शाही वंश का शासक था। शाहमीर सजरुद्दीन के नाम से कश्मीर का प्रथम मुस्लिम शासक बना और इंदिरा कोट में शाहमीर राज्य की स्थापना की। नेक्स्ट है, कालांतर में यहाँ सिकंदर शाह नामक शासन हुआ, जिसके काल में तैमूर का भारत पर आक्रमण हुआ तेरह सौ अंठानवे ईस्वी में। इसने मार्तंड मंदिर सहित अनेक हिंदू मंदिरों और मूर्तियों का विनाश किया। उसने बुद्ध शिखन की उपाधि दी थी, दी गई। नेक्स्ट चौदह सौ बीस बीस ईस्वी में सिकंदर शाह के पुत्र शाही खां जैन उल आबदीन के नाम से सिंहासन पर बैठा। उसे बुद्ध शाह और महान सुल्तान भी कहा जाता था। वह धार्मिक दृष्टि से अत्यंत सहिष्णु था। उसने महाभारत और राजतरंगिणी का फारसी में अनुवाद कराया था। वह कुतुब नाम से फारसी में कविताएं लिखता था। उसने शिकायत नामक ग्रंथ की रचना की। चौदह सौ सत्तर ईस्वी में उसकी मृत्यु हो गई। कश्मीर के लोगों ने उसमें बुद्ध शाह की उपाधि दी। उसके उदार नीतियों के कारण उस कश्मीर का अकबर, मूल्य नियंत्रक व्यवस्था के कारण कश्मीर का अलाउद्दीन खिलजी कहा जाता है। नेक्स्ट है, दिल्ली सल्तनत के किसी भी सुल्तान ने कश्मीर पर अधिकार नहीं किया। बाद में अकबर ने उसके राज्य में शामिल किया। नेक्स्ट है, जौनपुर। जौनपुर नगर को फिरोज शाह तुगलक ने तेरह सौ उनसठ ईस्वी में बसाया था। जौनपुर में स्वतंत्र सत्ता का संस्थापक मलिक सरवर था, जिसे फिरोज शाह तुगलक के पुत्र सुल्तान महमूद ने मलिक उक उस सर्क की उपाधि दी थी। उसके पद के कारण उसका वंश शक्की वंश कहलाया। शक्की शासकों में सबसे उल्लेखनीय शासक इब्राहिम शाह था, जिसे सिराज ए हिंद की उपाधि धारण की। नेक्स्ट है अटाला मस्जिद, जो जौनपुर ढंग से शिल्प की विद्या देदीप्यमान नमूने के रूप में खड़ी है, इब्राहिम शाह के काल में पूरी हुई। जाफरी मस्जिद का भी निर्माण इब्राहिम शाह ने करवाया था। नेक्स्ट फैक्ट है, उसने जौनपुर को एक सुंदर नगर बनाया और उसके समय स्थापत्य कला में एक नई शैली जौनपुर तथा शक्की शैली का जन्म हुआ। इस काल में जौनपुर को पूरब का सिराज कहा जाने लगा। नेक्स्ट है, शक्की वंश का अंतिम शासक हुसैन शाह शक्की था, जिसे बहलोल लोदी ने चौदह सौ उनहत्तर उनासी ईस्वी में हराया और चौदह सौ चौरासी ईस्वी में जौनपुर को अपने अधीन कर लिया। नेक्स्ट है, महाकाव्य पद्मावत का रचयिता मलिक मोहम्मद जायसी जौनपुर का ही निवासी था। अब हम लोग बंगाल के बारे में देखें तो बंगाल को दिल्ली का सल्तनत में सम्मिलित करने का श्रेय इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी को था। नेक्स्ट है, मोहम्मद तुगलक के समय तेरह सौ अड़तीस ईस्वी में बंगाल दिल्ली को स्वतंत्र हो गया। चार साल बाद इलियास खां नामक एक अमीर ने लखनौती और सोनार गांव पर कब्जा कर लिया और सुल्तान समुद्दीन इलियास खां की उपाधि धारण कर बंगाल की गद्दी पर बैठा। फिरोज तुगलक ने बंगाल पर आक्रमण पर आक्रमण कर उसकी राजधानी पंडुआ पर भी कब्जा कर लिया। बाद में दोनों में संधि हो गई। नेक्स्ट है, इलियास खां के राजवंश का सबसे प्रसिद्ध सुल्तान गियासुद्दीन आजम शाह तेरह सौ नवासी से चौदह सौ नौ ईस्वी था। यह अपनी न्यायप्रियता के लिए जाना जाता था और प्रसिद्ध फारसी कवि हाजिब शिराज़ी से उसका संपर्क था। नेक्स्ट हम लोग देखें, बंगाल के अमीरों ने चौदह सौ तिरानवे ईस्वी में अलाउद्दीन हुसैन शाह को बंगाल का शासक बनाया। चैतन्य महाप्रभु अलाउद्दीन ने समकालीन थे। उसने सततीरे नामक आंदोलन की शुरुआत की। उसके बाद उसका पुत्र नसीब खां नसरुद्दीन नुसरत शाह की उपाधि से सिंहासन पर बैठा। उसे गौर से बड़ा सोना और कदम रसूल मस्जिद का निर्माण करवाया। नेक्स्ट इस वंश का अंतिम शासक गियासुद्दीन मोहम्मद शाह था, जिसे शेर शाह ने हराकर संपूर्ण बंगाल पर कब्जा कर लिया। नेक्स्ट गुजरात। गुजरात को दिल्ली सुल्तान सल्तनत ने अपने मिल, मिलाने का कार्य अलाउद्दीन खिलजी के राजा कर्ण रानकनन को बारह सौ संतानवे ईस्वी में परास्त करके दिया। नेक्स्ट मोहम्मद तुगलक ने जफर खां को गुजरात का सूबेदार नियुक्त किया, जिसे चौदह सौ सात ईस्वी में अपने को गुजरात का स्वतंत्र शासक बना लिया। जफर खां को मोहम्मद शाह की उपाधि धारण की गई थी। नेक्स्ट मोहम्मद शाह सॉरी मुजफ्फर शाह की मृत्यु के बाद उसका पौत्र अहमद शाह सुल्तान बना। उसे नव स्थापित अहमदाबाद को अपनी राजधानी बनाया। उसने अहमदाबाद में एक जामा मस्जिद का निर्माण कराया। नेक्स्ट महमूद बेगड़ा चौदह सौ अंठावन से पंद्रह सौ ग्यारह ईस्वी अपने वंश का महानतम शासक था। उसने चंपानेर एवं गिरनार के किलों को जीता, इसलिए उसे बेगरा कहा जाने लगा। उसने मुस्तफाबाद नगर की स्थापना की। उसने सिद्धपुर मंदिर का विनाश किया और गुजरात में पहली बार हिंदुओं को जजिया कर लगाया। नेक्स्ट है पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में मुगल मुगल बादशाह अकबर ने गुजरात को अपने साम्राज्य में मिला लिया। नेक्स्ट है मालवा। अलाउद्दीन खिलजी ने मालवा को दिल्ली के सल्तनत का अंग बनाया। तैमूर के आक्रमण के बाद दिलावर खां गोरी ने मालवा के स्वतंत्रता की घोषणा की। नेक्स्ट है दिलावर खां का पुत्र होशंगा शाह अगला शासक बना, जिसने नर्मदा नदी के किनारे होशंगाबाद शहर बसाया था। उसने मांडू को अपनी राजधानी बनाई। नेक्स्ट है महमूद शाह चौदह सौ छत्तीस से चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में मालवा के खिलजी वंश की नींव डाली। मेवाड़ के राणा कुंभा से हुए युद्ध में दोनों शासकों ने अपनी अपनी विजय का दावा किया। राणा कुंभा ने चित्तौड़ में विजय स्तंभ बनवाया और महमूद खिलजी ने मांडू में सात मंजिलों वाला स्तंभ स्थापित किया। नेक्स्ट है अकबर ने मालवा को मुगल साम्राज्य का सम्मिलित किया। नेक्स्ट है बाज बहादुर महल, ये इसका निर्माणकर्ता सुल्तान नजरुद्दीन शाह थे। रूपमती का महल, कुसुम महल महमूद खिलजी, जहाज़ महल गियासुद्दीन खिलजी, हिंडोला भवन, दरबार हाल होशंग शाह। नेक्स्ट है मेवाड़, आधुनिक उदयपुर। अलाउद्दीन खिलजी ने 1303 मेवाड़ को जीतकर दिल्ली सल्तनत में मिलाया था। उस समय मेवाड़ का शासक राणा रतन सिंह गुहलोत राजपूत वंश का था। गुल गुहिलोत वंश का शासक शाखा सिसोदिया वंश के हमीर देव ने मेवाड़ राज्य की पुनः स्थापना की। नेक्स्ट है इस राजवंश का एक महान शासक राणा कुंभा था। उसके मालवा के विरुद्ध सफलता प्राप्त करने के उपलक्ष्य में चौदह सौ अड़तालीस ईस्वी में चित्तौड़ में कीर्ति स्तंभ बनवाया, जिसे हिंदू देवशास्त्र ने चित्रित कोश कहा गया। इसके जयदेव कृत गीत गोविंद पर रसिक प्रिया नामक टीका लिखा। नेक्स्ट है पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी में खानवा के युद्ध में बाबर ने राणा सांगा को पराजित किया और पंद्रह सौ छिहत्तर में अकबर ने हल्दी घाटी की लड़ाई में महाराणा प्रताप को पराजित किया। अंत में जहांगीर के समय मेवाड़ ने मुगल अधिक अधिकारी को आधिपत्य को स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट है खानदेश। खानदेश की स्वतंत्र राज्य की स्थापना मलिक राजा फारूकी ने की। उसकी राजधानी बुरहानपुर थी और असीरगढ़ का किला शक्तिशाली सैन्य अड्डा था। अकबर ने 1601 ईस्वी में खानदेन की मुगल साम्राज्य को सम्मिलित कर लिया। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए, यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में न छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी उन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग मेडाइवल हिस्ट्री के क्वेश्चन को देखते हैं ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन यहाँ से न छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं मेडाइवल हिस्ट्री से रिलेटेड टॉपिक को। आज का टॉपिक हम लोग देखें विजयनगर एवं बहमनी राज। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, इसे हम लोग देखेंगे। तो पहले हम लोग देखें विजयनगर से रिलेटेड है, इसमें संगम वंश आते हैं, सालुव वंश आते हैं, तुलु वंश आते हैं, अराविडु वंश आते हैं। संगम वंश के अंतर्गत हरिहर प्रथम, बुक्का प्रथम, हरिहर द्वितीय, देवराय प्रथम, देवराय द्वितीय। वही सालुक वंश नरसिंह सालुक, तुलु वंश में वीर नरसिंह तुलुक, कृष्ण देवराय, अच्युत राय, सदाशिव राय, अरवाडु वंश में तिरुवल श्रीरंग द्वितीय। नेक्स्ट हम लोग देखें भारत के दक्षिणी पश्चिम तट पर तेरह सौ छत्तीस ईस्वी विजयनगर राज्य, वर्तमान नाम हम्पी की स्थापना हरिहर और बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। मोहम्मद तुगलक ने जब कंपली को विजय किया तब हरिहर और बुक्का को पकड़ कर दिल्ली लाया और उसने मुसलमान बना दिया। लेकिन जब कंपली के विद्रोह कंपली के विद्रोह हुआ तो हरिहर और बुक्का को दक्षिण की सुरक्षा के लिए दक्षिण भेज दिया भेजा गया। वहां पर संत विद्यारण्य के प्रभाव में आकर वह पुनः हिंदू बन गए। नेक्स्ट तेरह सौ छत्तीस ईस्वी में हरिहर ने हम्पी हस्तिनावती राज की नींव डाली। उसी वर्ष तुंगभद्रा के तट पर विजयनगर बसाया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं संगम वंश। हरिहर प्रथम 1336 से छप्पन ईस्वी, यह संगम वंश का प्रथम शासक था। इसकी पहली राजधानी अनेगोडी थी। सात वर्ष बाद उसने विजयनगर को अपनी राजधानी बनाया। नेक्स्ट है उसे होयसल को जीतकर विजयनगर में मिलाया और मदुरा को मुसलमानी राज्य को पराजित किया। नेक्स्ट है बुक्का प्रथम तेरह सौ छप्पन से सतहत्तर ईस्वी, उसने मदुरा के अस्तित्व को मिटाकर विजयनगर साम्राज्य में मिला लिया। उसने वेद मार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि ग्रहण की थी। नेक्स्ट है बुक्का प्रथम ने चीन में एक दूत मंडल भेजा। उसने तुलुंग तेलुगु साहित्य को प्रोत्साहित किया। उसने विद्यानगर नाम विजयनगर रखा और कृष्णा नदी को विजयनगर एवं बहमनी राज का सीमा माना। नेक्स्ट है हरिहर द्वितीय तेरह सौ सतहत्तर से चौदह सौ चार ईस्वी, इसने महा महाराजाधिराज की उपाधि ग्रहण की थी। यह शिव के विरूपाक्ष के रूप में उपासक था। नेक्स्ट है देवराव प्रथम चौदह सौ छः से बाईस ईस्वी, उसने हर विलास और प्रसिद्ध तेलुगु कवि श्रीनाथ को संरक्षण दिया। इसके काल में इटली का यात्री निकोली कोस्टी चौदह सौ बीस ईस्वी में विजयनगर की यात्रा की। इसने तुर्की तीरंदाजों को सेना में शामिल किया। इसी के शासनकाल में बहमनी शासक फिरोज बहमनी ने विजयनगर पर आक्रमण किया। नेक्स्ट है देवराव द्वितीय चौदह सौ बाईस से छियालीस ईस्वी, यह संगम वंश का सबसे शक्तिशाली शासक था। इसने कोंड बिंदु पर विजय प्राप्त करके अपने साम्राज्य में मिलाया। नेक्स्ट हम लोग देखें देवराय द्वितीय साहित्य के महान संरक्षक और स्वयं संस्कृत का विद्वान था और उसने संस्कृत ग्रंथों महानाटक सुधानिधि बादरायण के ब्रह्मसूत्र पर टीका की रचना की। नेक्स्ट है, उसके समय फारसी यात्री अबुल रजाक ने विजयनगर की यात्रा की थी। नेक्स्ट फैक्ट है, संगम वंश संगम वंश के अंतिम शासक विरूपाक्ष द्वितीय था, जिसे सालू नरसिंह ने मारकर सालू वंश की स्थापना की। नेक्स्ट है, सालू वंश नरसिंह सालू को अपने वंश का एकमात्र शासक हुआ। तुलु वंश तुलु वंश का संस्थापक वीर नरसिंह तुलुक था। नेक्स्ट है, कृष्णदेव राव पंद्रह सौ नौ से पंद्रह सौ तीस ईस्वी कृष्णदेव राव तुलु वंश का सबसे महान शासक था। बाबर नामा के विजयनगर के शासक कृष्णदेव राय का उल्लेख किया गया। कृष्णदेव राव पुतली यात, पुर्तगाली यात्री डोमिनो पायस यात्री था। आंध्र आंध्र भोज भी कहा जाता है। हजारा मंदिर का निर्माता समकालीन पुर्तगाली यात्री अल्बुकर्क। नेक्स्ट है, दरबार में अष्टदिग्गजों का निवास, रचनाएँ आमूर्त मालो जाम्बवंती कल्याणम। उसने अपने प्रसिद्ध तेलुगु ग्रंथ आमुष्ट मालदम ने अपनी प्रशासनिक नीतियों की विवेचना किया। नेक्स्ट है, उसने विजयनगर के निकट नागपुलम नाम का नया शहर बसाया। नेक्स्ट है, उसके समय में पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पायस डुआर्ट्स बारबोसा ने विजयनगर की यात्रा की। नेक्स्ट हम लोग देखें, वह महान विद्वान विद्या प्रेमी था, जिसके कारण वह अभिनव भोज आंध्र भोज के नाम से प्रसिद्ध था। उसके दरबार में अष्टदिग्गज रहते थे, जिसने पेडांगा प्रसाद प्रमुख थे, जो संस्कृत और तेलुगु दोनों भाषाओं के ज्ञाता थे। नेक्स्ट है, अच्युत देव राय पंद्रह सौ तीस से बयालीस ईस्वी, उसने महामंडलेश्वर नाम नामक नए अधिकारी की नियुक्ति की थी। उसके समय पुर्तगाली यात्री नूनिज ने विजयनगर की यात्रा की थी। इसी के शासनकाल में पुर्तगालियों ने तूतीकोरिन के मोती क्षेत्र पर विजय प्राप्त कर ली। नेक्स्ट है सदाशिव राय पंद्रह सौ बयालीस से पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी, यह विजयनगर का नाम मात्र का शासक था। वास्तविक शक्ति आरूढ़ वंशीय मंत्री रामराय के हाथों में थी। नेक्स्ट है तालीकोटा के युद्ध के समय विजयनगर का शासक सदाशिव राय था, लेकिन युद्ध का नेतृत्वकर्ता रामराय था। नेक्स्ट है विजयनगर विरोधी महासंघ में अहमदनगर, बीजापुर, गोलकुंडा, बीदर शामिल थे। इसमें बरार शामिल नहीं था। इसका संचालन अली आदिल शाह था। नेक्स्ट है तेरह जनवरी पंद्रह सौ पचहत्तर सॉरी पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में संयुक्त सेनाओं ने तालीकोटा के युद्ध बन्नी हट्टी और राक्षस तगड़ी का युद्ध में विजयनगर की सेना को पराजित किया और विजयनगर साम्राज्य का अंत हुआ। नेक्स्ट इस युद्ध के बाद रामराज के भाई तिरुमाल ने वेनुगोडा को अपनी राजधानी बनाकर विजयनगर के अस्तित्व को बनाए रखा। नेक्स्ट है अरावीडु वंश तिरुमल ने पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में सदाशिव को हराकर अरावीडु वंश की स्थापना की। इस वंश का अंतिम शासक श्रीरंग तृतीय था। धीरे धीरे विजयनगर साम्राज्य नष्ट हो गया। नेक्स्ट हम लोग देखें विजयनगर की शासन व्यवस्था, नायकार व्यवस्था, इसके अनुसार राजा अपने जागीरदारों को निश्चित भूमि जिसे अमरन कहते थे देता था। इन भूमियों के स्वामियों को अमर नायक पुकारते थे। वे राजा को प्रतिवर्ष एक निश्चित राशि देते थे और युद्ध में राजा की मदद करते थे। नेक्स्ट है अंगगार व्यवस्था। इस व्यवस्था के अंतर्गत कुछ गाँव को एक स्वतंत्र इकाई के रूप में संगठित किया गया और इसके प्रशासन के लिए बारह व्यक्तियों को नियुक्त किया गया। इसके अंगयार पुकारा गया। इसका मुख्य कार्य अपने शासन क्षेत्र में शांति और व्यवस्था को स्थापित रखना था। नेक्स्ट है प्रशासन क्षेत्र मंडलम प्रांत कोट्टम और वर्ल्ड नाडु जिला नाडु मेला ग्राम पचास ग्रामों का समूह उर ग्राम। किसानों को पैदावार का एक बटा छः भाग लगान के रूप में देना पड़ता था। सेना के लिए पृथक विभाग था जिसका अधिकारी दंड नायक और सेनापति कहलाता था। विजयनगर का सर्वाधिक प्रसिद्ध सिक्का स्वर्ण का बड़ा था जिसे विदेशी यात्रियों ने हुन, परदोष और पगोडा के रूप में उल्लेखित किया गया। चांदी के छोटे सिक्के तार कहलाते थे। सेट्टी और चेट्टी यह विजयनगर राज्य के व्यापारी वर्ग के प्रमुख समुदाय था। वीर पंचाली यह दस्तकार वर्ग था। नेक्स्ट है वेशबाग दासों के खरीद बेचे जाने के के बेगवास कहा जाता था। नेक्स्ट है विट्ठल स्वामी का मंदिर एवं कृष्णदेव राय द्वारा बनवाया गया हज़ार स्तंभों वाला मंदिर हिंदू स्थापत्य कला के अद्वितीय नमूने हैं। नेक्स्ट है प्रमुख विदेशी यात्री निकोलो कोस्टी 1420 ईस्वी इटली का था। उस समय देवराव प्रथम शासक थे। अब्दुल रजाक चौदह सौ बयालीस ईस्वी फारस और देवराव द्वितीय इसके शासक में। नेक्स्ट है नूनिज 1535 में पुर्तगाल और अच्युत देवराय के शासक में। डेमिगोजो पायस पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी पुर्तगाल था, जो कृष्णदेव राय के शासन में आया था। बारबोसा पंद्रह सौ पंद्रह ईस्वी पुर्तगाल कृष्णदेव राय के समय। बहमनी राज बहमनी राज की स्थापना तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में हसन गंगू द्वारा की गई थी। वह अबुल हसन मुजफ्फर अलाउद्दीन बहमद शाह के नाम से सिंहासन पर बैठा। उसने गुलबर्गा को अपनी राजधानी बनाया और उसका नाम अहमदाबाद रखा और उसने हिंदुओं के जजिया न लेने का आदेश दिया। उसने अपने राज्य में चार सूबों तहफों में बांटा। गुलबर्गा, दौलताबाग दौलताबाद, बरार और बादर उसकी पर, पर, प्रांतीय राजधानियाँ थी। नेक्स्ट है बहमन शाह के बाद उसका पुत्र मोहम्मद शाह प्रथम तेरह सौ अंठावन से तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी गद्दी पर बैठा। उसने वारंगल और विजयनगर के हिंदू राजाओं से युद्ध किया। इस काल में बारूद का प्रयोग पहली बार हुआ। नेक्स्ट है प्रमुख बहमनी शासक मोहम्मद शाह प्रथम तेरह सौ अंठावन से तेरह सौ पचहत्तर ईस्वी, अलाउद्दीन मुजाहिद तेरह सौ पचहत्तर से तेरह सौ अठहत्तर ईस्वी, मोहम्मद द्वितीय तेरह सौ अठहत्तर से तेरह सौ संतानवे ईस्वी, तजाउद्दीन फिरोज शाह तेरह सौ संतानवे से चौदह सौ बाईस ईस्वी, अहमद शाह चौदह सौ बाईस से चौदह सौ छत्तीस, अलाउद्दीन अहमद शाह चौदह सौ छत्तीस से चौदह सौ अंठावन ईस्वी, मोहम्मद शाह तृतीय चौदह सौ तिरसठ से चौदह सौ बिरासी ईस्वी। नेक्स्ट फैक्ट है तजाउद्दीन फिरोज शाह ने फिरोज शाह नामक एक शहर बसाया।
और चोल और दबौल बंदरगाहों की उन्नति की। नेक्स्ट फैक्ट है, अहमद शाह ने 1425 ईस्वी में बीदर को अपनी राजधानी बनाया, जिसे मोहम्मदाबाद के नाम से दिया गया। नेक्स्ट अलाउद्दीन अहमद शाह के शासनकाल में महमूद गवा को राज्य की सेवा में लिया गया। हुमायूं ने तीन वर्ष तक शासन किया। वह बहुत क्रूर था, उसे दक्कन का नीरो भी कहा जाता, कहा गया। नेक्स्ट है, महमूद तृतीय के शासनकाल में रूसी यात्री निकितिन ने बहमनी राज्य की यात्रा की थी। इसी के काल में महमूद गवा प्रधानमंत्री वजीर बना और उसे ख्वाजा जहाँ की उपाधि दी गई। इसी प्रकार बहमनी साम्राज्य में कुल अठारह शासक हुए, जिसने, जिन्होंने 175 वर्षों तक शासन किया। नेक्स्ट हम लोग देखें बहमनी राज्य का शासन। बहमनी राज्य चार अर्थपों यानी प्रांत में बांटा गया था। दौलताबाद, बरार, बीदर और गुलबर्गा। इसमें बीजापुर सम्मिलित था। नेक्स्ट है, प्रत्येक अर्थप का प्रमुख तरफदार होता था। महमूद गवा मंत्रित्व काल में प्रांतों की संख्या चार से बढ़कर आठ कर दी गई। सुल्तान की सहायता के लिए मंत्री एवं अधिकारी होते थे। वकील उस सल्तनत प्रधानमंत्री, अमीर ए जुमला वित्त मंत्री, वजीर ए अशरफ विदेश मंत्री, वजीर ए कुल सभी मंत्रियों के कार्यों का निरीक्षण, पेशवा वकील ए सल्तनत का सहायक, कोतवाल पुलिस अधिकारी, नाजीर अर्थ विभाग के संबंधित। नेक्स्ट है सदर ए जहाँ न्याय एवं धर्म विभाग का अध्यक्ष, अमीर उस उमरा राज्य का सेनापति, सुल्तान के अंगरक्षक खास खेल कहलाते थे। शहाबुद्दीन अहमद ने मनसबदारी प्रथा का आरंभ किया, जिन्होंने जिसमें सैनिक अधिकारियों को उसके मनसब के अनुसार जागीरें दी गई। नेक्स्ट है बहमन राज्य का कस पतन। बहमनी राज्य के अंतिम शासक खलीमुल्लाह था, जिसकी मृत्यु पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी में हुई और उसके पश्चात बहमनी राज्य पांच स्वतंत्र राज्यों में बट गया। नेक्स्ट है बीजापुर चौदह सौ नवासी यूसुफ आदिल शाह संस्थापक थे, वंश आदिल शाही। अहमदनगर चौदह सौ नब्बे मलिक अहमद संस्थापक थे, वंश निजाम शाही। बरार चौदह सौ नब्बे इमाद शाह अहमद शाही। गोलकुंडा पंद्रह सौ बारह ये कुली कुतुब शाह संस्थापक थे, कुतुब शाही वंश के। बीदर पंद्रह सौ छब्बीस अमीर अली बरीद थे और बरीद शाही वंश के थे। नेक्स्ट हम लोग देखें पंद्रह सौ सैंतालीस में ईस्वी में अहमदनगर ने बरार को अपने साम्राज्य में मिला लिया। बीजापुर ने बीदर को 1618 से 19 में अपने साम्राज्य में मिला लिया। शाहजहां ने सोलह सौ छत्तीस ईस्वी में अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। औरंगजेब ने सोलह सौ छियासी ईस्वी में बीजापुर और सोलह सौ सतासी ईस्वी में गोलकुंडा को अपने राज्य में, अपने साम्राज्य में मिलाया। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए, यहाँ से कोई क्वेश्चन एग्जाम में न छूटे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी इन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग medieval हिस्ट्री के क्वेश्चन से रिलेटेड फैक्ट को देखते हैं ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन यहाँ से न छूटे। तो चलिए हम लोग देखते हैं medieval हिस्ट्री से रिलेटेड टॉपिक को। आज का टॉपिक है मध्यकालीन भारत में धार्मिक आंदोलन। काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से हमेशा क्वेश्चन बनता है, तो इससे रिलेटेड हम लोग फैक्ट को देखेंगे। तो पहला फैक्ट है, मध्यकालीन भारत में मुसलमानों में सूफी संप्रदाय की प्रगति और हिंदुओं में भक्ति मार्ग के पर बल अथवा भक्ति आंदोलन की प्रगति थी। नेक्स्ट है सूफी आंदोलन। सूफी आंदोलन इस्लाम के रहस्यवादी तथा समन्वयवादी दर्शन की अभिव्यक्ति है। इसमें इस्लाम के बाह्य स्वरूप अथवा क्रियाकलापों पर बल नहीं दिया जाता, अपितु आंतरिक प्रेरणा, सदाचार, मानवता, ईश्वर के प्रति प्रेम आदि पर बल दिया जाता है। नेक्स्ट है सूफियों का मठ खानकाह कहलाता है। संघ को वस्ल और उसकी कब्र को दरगाह कहते हैं। नेक्स्ट है अबू फजल की रचना अकबरनामा में चौदह सूफी सिलसिलों का वर्णन है, जिसमें से चार सिलसिलों भारत में काफ़ी लोकप्रिय हुए। सूफी सिलसिले हैं, पहला चिश्ती सिलसिला, दूसरा सुहरावर्दी सिलसिला, तीसरा कादिरिया सिलसिला, चौथा नक्शबंदी सिलसिला। चिश्ती सिलसिला के बारे में देखें तो चिश्ती सिलसिले का संस्थापक अबू अब्दाल चिश्ती थे, लेकिन भारत में इसका प्रचार प्रसार ख्वाजा मोहिउद्दीन चिश्ती ने किया। उनका मुख्य केंद्र अजमेर था। नेक्स्ट है, इस सिलसिले के संत गरीबी पूर्व गरीबी पूर्ण जीवन यापन करते थे और राज्य के संरक्षण को स्वीकार नहीं करते थे। नेक्स्ट है, चिश्ती संत खानकाहों के संगीत को महत्व देते थे। इनकी संगीत सभा समा कहलाती थी। इसी के कवाली का विकास भी हुआ। नेक्स्ट है, चिश्ती संप्रदाय के प्रमुख संत ख्वाजा मोहिउद्दीन चिश्ती मोहम्मद गोरी ने इनको सुल्तान उल हिंद की उपाधि प्रदान की थी। इनकी मृत्यु 1236 ईस्वी में हुई, जिसके बाद अजमेर में दरगाह का निर्माण कराया गया। इनके दो प्रमुख शिष्य थे, शेख हमीदुद्दीन नागौरी और शेख कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। नेक्स्ट है शेख हमीदुद्दीन नागौरी, इसका जन्म दिल्ली में हुआ और उनका कार्यक्षेत्र नागौर था। मोहिउद्दीन चिश्ती ने नागौरी को सुल्तान उत तिरकिक असायों का बादशाह की उपाधि प्रदान की। नेक्स्ट है बख्तियार काकी, ये इल्तुतमिश कालीन थे। मोहम्मदीन चिश्ती इन्हें बख्तियार कहते थे। कुतुबुद्दीन ऐबक ने बख्तियार काकी की याद में कुतुब मीनार का निर्माण आरंभ कराया था। नेक्स्ट है बाबा फरीद, इनका पूरा नाम फिरुद्दीन मनसुख शंकर एक गज था। बाबा फरीद से गुरु नानक काफ़ी प्रभावित थे, इसलिए गुरु ग्रंथ साहिब में बाबा फरीद की शिक्षाओं का संकलन है। इनका कार्य क्षेत्र पंजाब में अजोधन में था। इन्होंने चिल्ला ए माँ अनसुख की साधना की। नेक्स्ट है निजामुद्दीन औलिया, ये बाबा फरीद के शिष्य थे। इसका कार्य क्षेत्र ग्यासपुर दिल्ली था। ये एकमात्र सूफी संत थे जिन्होंने शादी नहीं की थी। इनको महबूब इलाही, ईश्वर का प्रिय कहा जाता था। अमीर हसन रिजवी का रचना फाउदिल फवाद में औलिया की शिक्षाएं संकलित है। उन्होंने भारतीय योग प्राणायाम को अपनाया था, इसलिए उन्हें योग सिद्धि भी कहा गया। शेख चिश्ती, अमीर खुसरो और अमीर हसन देहलवी इसके प्रमुख शिष्य थे। नेक्स्ट है बहरुद्दीन गरीब, इसमें दक्षिण भारत में चिश्ती सिलसिले का प्रचार प्रसार किया। इनकी गतिविधियों का केंद्र दौलताबाद था। नेक्स्ट है गेसुदराज, इन्होंने दक्षिण भारत में गुलबर्गा को अपना केंद्र बनाया। इन्हें बंदा नवाज की उपाधि प्राप्त की थी। नेक्स्ट है शेख सलीम चिश्ती, ये अकबर के समकालीन थे। अकबर ने अपने पुत्र जहांगीर का नाम सलीम रखा। नेक्स्ट है सुहरावर्दी सिलसिला। सुहरावर्दी सिलसिले का प्रभाव उत्तर पश्चिमी सीमा प्रांत क्षेत्र में था। शहाबुद्दीन उमर सुहरावर्दी इसके मुख्य प्रवर्तक थे, लेकिन भारत में इस सिलसिले के प्रवर्तन का श्रेय संत शेख बहाउद्दीन जकारिया को है। नेक्स्ट है सुहरावर्दी सिलसिले के संतों ने राजनीतिक संरक्षण प्राप्त किया था तथा वे संपत्ति को आध्यात्मिक विकास में बाधक नहीं मानते थे। नेक्स्ट है कादरिया सिलसिला। इस सिलसिले के संस्थापक अब्दुल कादिर जिलानी थे, जिनकी मज़ार बगदाद में है। इस सिलसिले के संत सनातन पंथी इस्लाम के समर्थक थे तथा संगीत विरोधी थे। ये अपने सिर पर हरे रंग की पगड़ी बांधते थे। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखें, इस सिलसिले के एक प्रमुख संत मोहम्मद गौस ने उत्तर भारत में अपना प्रचार प्रसार किया। गौस से प्रभावित होकर सिकंदर लोदी ने अपनी पुत्री की शादी उनसे करा दी। नेक्स्ट है शेख मूसा अकबर के समकालीन थे। दारा शिकोह संत मुल्तान शाह बख्शी के शिष्य थे। नेक्स्ट है नक्शबंदी सिलसिला। ख्वाजा उबैदुल्लाह नक्शबंदी इस सिलसिले के संस्थापक थे, लेकिन शेख अहमद फारूकी सरहिंदी ने भारत में इसका प्रचार किया। नेक्स्ट है ये कुरान हदीस शरीयत के पालन पर जोर देते थे और संगीत को इस्लाम विरोधी मानते थे। नेक्स्ट है शेख अहमद सरहिंदी को मुजद्दिद इस्लाम सुधारक कहा जाता था। वे अकबर और जहांगीर कालीन थे। इन्होंने अकबर के दीन इलाही का विरोध किया और जहांगीर ने इन्हें बंदी बनाया था। नेक्स्ट है औरंगजेब के समय इस सिलसिले का प्रभाव काफ़ी बढ़ गया था। वे शेख मासूम का शिष्य था। नेक्स्ट है कुछ अन्य तथ्य। फिरदौसी सिलसिला सुहरावर्दी सिलसिले की एक शाखा थी जो बिहार में लोकप्रिय रहा। शेख नयारुद्दीन को चिराग ए दिल्ली के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है सूफी मत में गुरु को पीर और शिष्य को मुरीद कहा जाता था। नेक्स्ट है सतारी सिलसिला का संस्थापक अब्दुल सत्तार था, जो केवल मध्य भारत में ही सक्रिय था।
नेक्स्ट है, वहदत उल शहूद सिद्धांत का प्रतिपादन शेख अहमद सरहिंदी था। नेक्स्ट है, सूफियों के संप्रदाय बासरा जो शरीयत के आदेशों को मानते थे तथा बेसरा जो शरीयत के आदेशों का उल्लंघन करते थे। नेक्स्ट है, प्रत्येक सूफी सिलसिले का प्रधान खलीफा कहलाता था। नेक्स्ट है, औरंगज़ेब ने सरमद नामक सूफी संत को मृत्युदंड दिया था। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन। हिंदू धर्म के अंतर्गत उत्पन्न भक्ति आंदोलन मध्य युग के धार्मिक जीवन की एक महान विशेषता थी विशेषता थी। भक्ति आंदोलन के प्रवर्तकों ने जाति प्रथा का विरोध किया, मूर्ति पूजा को आवश्यक नहीं बताया और एकेश्वरवाद का समर्थन किया। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन का विकास सातवीं से बारहवीं शताब्दी के बीच दक्षिण भारत में हुआ। शैव नयनारों और वैष्णव अलवारों ने मुक्ति के ईश्वर की व्यक्तित्व भक्ति पर ज़ोर दिया। इस आंदोलन का प्रमुख प्रचारक शंकराचार्य माने जाते हैं। ये हिंदुओं का सुधारवादी आंदोलन था। नेक्स्ट हम लोग देखें, प्रमुख मत और उसके प्रतिपादक शंकराचार्य अद्वैतवाद, इसके संप्रदाय स्मृति, उपासना, निर्गुण और ज्ञान मार्ग था। रामानुजाचार्य विशिष्ट द्वैतवाद था। संप्रदाय श्री संप्रदाय, उपासना सगुण मार्ग, भक्ति मार्ग। निम्बार्काचार्य इसके दर्शन द्वैताद्वैतवाद और सनक संप्रदाय के थे, सगुण उपासना और भक्ति मार्ग। माधवाचार्य द्वैतवाद के थे, संप्रदाय ब्रह्म संप्रदाय, उपासना सगुण और मार्ग भक्ति मार्ग। वल्लभाचार्य श्वेत शुद्ध द्वैतवाद और संप्रदाय रुद्र संप्रदाय और उपासना सगुण मार्ग भक्ति मार्ग। नेक्स्ट है, भक्ति आंदोलन के प्रमुख संत शंकराचार्य। शंकराचार्य का जन्म पूर्णा नदी के किनारे कालंदी मालाबार केरल नामक स्थान पर सात सौ अठासी ईस्वी में हुआ था। उन्हें प्रच्छन्न बौद्ध भी कहा गया है क्योंकि उन पर बौद्ध धर्म के शून्यवाद का प्रभाव था। उन्होंने ज्ञान मार्ग के अंतर्गत निर्गुण ब्रह्म की उपासना पर बल दिया और अद्वैतवाद दर्शन जो दो न हो प्रतिपादित किया। नेक्स्ट शंकराचार्य ने बद्रीनाथ में ज्योतिपीठ, द्वारका में शांति पीठ, पुरी में गोवर्धन पीठ और मैसूर में श्रृंगेरी पीठ का स्थापना की थी। नेक्स्ट है रामानुजाचार्य बारहवीं शताब्दी के आरंभ में इनका जन्म आंध्र प्रदेश के तिरुपति नामक स्थान पर हुआ। वे सगुण ईश्वर में विश्वास करते थे। उन्होंने बदरायण के भाष्य और वेदांत सूत्र पर भाष्य लिखा था। उन्होंने विशिष्ट द्वैतवाद प्रतिपादित कर शूद्रों को भी अपना शिष्य बनाया। उन्होंने अपनी शिक्षा यादव प्रकाश और यामिनी मणि से प्राप्त की। नेक्स्ट है निम्बार्क बारहवीं शताब्दी वे राधा कृष्ण के उपासक थे और उन्हें शंकर का अवतार मानते थे। उन्होंने द्वैताद्वैत दर्शन प्रतिपादित किया। वे रामानुजाचार्य के समकालीन थे। नेक्स्ट हम लोग देखें माधवाचार्य तेरहवीं शताब्दी, उन्होंने द्वैतवाद दर्शन प्रतिपादित किया और वे आत्मा और परमात्मा को अलग अलग मानते थे। वे लक्ष्मी नारायण के उपासक थे। नेक्स्ट है वल्लभाचार्य चौदह सौ उन्नासी से पंद्रह सौ इकतीस, उनके पिता उनके पिता लक्ष्मण भट्ट तेलंगाना के ब्राह्मण थे और जब वे काशी की यात्रा पर थे तो वल्लभाचार्य का जन्म हुआ। उन्होंने शुद्धाद्वैतवाद सिद्धांत का प्रतिपादित किया। वे वैष्णव संप्रदाय के अंतर्गत कृष्ण कृष्ण भक्ति शाखा के प्रमुख संत थे। वे श्रीनाथ जी के रूप में कृष्ण भक्ति पर बल देते थे। उन्होंने सुबोधिनी और सिद्धार्थ रहस्य, सिद्धांत रहस्य जैसे धार्मिक ग्रंथ लिखे। नेक्स्ट है वल्लभाचार्य के पुत्र विट्ठलनाथ ने कृष्ण भक्ति को और भी लो, लोक लोकप्रिय बनाया। अकबर ने उन्हें गोकुल और जैतपुरा के जंजीरें प्रदान की। औरंगज़ेब के समय श्रीनाथ जी के मुक्ति मूर्ति को उदयपुर पहुँचा दिया गया, जहाँ वह नाथ द्वारा के नाम से विख्यात हुई। नेक्स्ट है रामानंद चौदहवीं सदी में ये रामानुज के शिष्य थे, जिनका जन्म प्रयाग इलाहाबाद में हुआ था। उन्होंने सीताराम की भक्ति पर बल दिया। उन्होंने सभी जातियों और स्त्री पुरुषों की समान स्थान दिया। वे भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत लाए। उन्होंने उसके बारह शिष्यों की घना जाट था, सेनदास नाई था, रविदास सैदास चमार था और, और कबीर जुलाहा था। नेक्स्ट है कबीर। वे सिकंदर लोदी के समकालीन थे। उन्होंने हिंदू और मुस्लिमों के निकट लाने का प्रयत्न किया। कबीर ने भक्ति को ही मोक्ष प्राप्ति का मार्ग बताया। उनके दोहे का संकलन बीजक में संग्रहित है, जिसका संकलन भोगदास ने किया है। नेक्स्ट है कबीर व धर्मदास के बीच हुई संवादों का संकलन अमर मूल में है। उनकी मृत्यु मगहर संत कबीर नगर उत्तर प्रदेश में हुई। नेक्स्ट है गुरु नानक चौदह सौ उनहत्तर से पंद्रह सौ अड़तीस ईस्वी। गुरु नानक का जन्म लाहौर के तलवंडी वर्तमान ननकाना नामक स्थान पर एक खत्री परिवार में हुआ। वे मूर्ति पूजा, तीर्थ यात्रा और धार्मिक आडंबरों के कट्टर विरोधी थे, लेकिन कर्म और पुनर्जन्म में विश्वास रखते थे। उन्होंने निरंकार ईश्वर की कल्पना की, जिसे जिसे अकाल पुरुष की संज्ञा दी। वे सूफी संत बाबा फरीद से प्रभावित थे। उन्होंने शिष्य बनाए जो सिख कहलाने लगे। उनका निधन करतारपुर में हुआ। नेक्स्ट है चैतन्य चौदह सौ छियासी से पंद्रह सौ चौंतीस ईस्वी। इनका जन्म बंगाल के नवद्वीप नामक स्थान पर हुआ। इनका वास्तविक नाम विश्व विशंबर था, पर बचपन से इनका नाम निभाई था। शिक्षा पूरी होने के बाद उन्हें विद्यासागर की उपाधि दी गई। इन्होंने कृष्ण को अपना आराध्य माना। इनके प्रयासों से बंगाल और उड़ीसा में वैष्णव धर्म लोकप्रिय हुआ। नेक्स्ट उड़ीसा नरेश प्रताप रुद्र गजपति इसके शिष्य थे। चैतन्य महाप्रभु का देहावसान पुरी में हुआ। नेक्स्ट दादू दयाल पंद्रह सौ चौवालीस से सोलह सौ तीन ईस्वी। इसका जन्म अहमदाबाद में एक जुलाहा परिवार में हुआ। वे कबीर के अनुयायी थे। उन्होंने ब्रह्म समाज संप्रदाय की स्थापना की। सुंदर दास रजब और सूरदास।
उनके शिष्य थे। उनकी मृत्यु राजस्थान के नारायण गांव में हुई थी। अब नेक्स्ट हम लोग देखें सिख धर्म गुरु। पहले गुरु नानक सिख धर्म के संस्थापक, गुरु अंगद गुरु लिपि गुरुमुखी लिपि के आविष्कारक, गुरु अमरदास अनुशासन पर बल दिया, गुरु रामदास अमृतसर नगर बनवाया, गुरु अर्जुन देव गुरु ग्रंथ साहिब आदि ग्रंथ का संकलन किया, अमृतसर में हरि मंदिर साहिब स्वर्ण मंदिर बनवाया, इन्हें जहांगीर ने फांसी दे दी। नेक्स्ट गुरु हरगोबिंद अकाल तख्त के संस्थापक, गुरु हर राय अपने पुत्र राम राय को मुगल दरबार में भेजा। नेक्स्ट गुरु हरिकिशन गुरु पद के लिए संघर्ष, गुरु तेग बहादुर औरंगजेब ने फांसी दे दी, गुरु गोविंद सिंह खालसा पंथ के संस्थापक। नेक्स्ट रविदास पंद्रहवीं शताब्दी, ये रामानंद के शिष्य थे। वे निर्गुण ब्राह्मण की उपासना पर बल देते थे। उन्होंने अपने विचार ब्रज भाषा में रखे। शंकर देव शंकर देव ने असम में वैष्णव मत को लोकप्रिय बनाया। इनको नारंग देव भी कहा जाता था। उन्हें एक शरण सिद्धांत प्रतिपादित किया। नेक्स्ट है मीराबाई चौदह सौ अंठानवे से पंद्रह सौ छियालीस ईस्वी, ये मेड़ता के राजा रतन सिंह राठौर की पुत्री थी, जिनका विवाह राणा सांगा के पुत्र भोजराज के साथ हुआ। वो भगवान कृष्ण की भक्ति थी और उन्हें राजस्थानी और ब्रज भाषा के में गीतों की रचना की। इन्होंने कृष्ण की उपासना प्रेमी और पति के रूप में की। नेक्स्ट हम लोग देखें सूरदास सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी, इनका जन्म रूनकनता नामक गांव में हुआ था। वे अकबर और जहांगीर के समकालीन थे। इन्होंने ब्रज भाषा में सुरसावली सूरसागर साहित्य लहरी की रचना की। ये सगुन भक्ति के उपासक थे। तुलसीदास 1532 से सोलह सौ तिरासी सॉरी तेईस ईस्वी, इनका जन्म बांदा जिले के राजापुर गांव में हुआ था। ये अकबर के समकालीन थे। अन्य रचना रामचरितमानस अवधी भाषा में है। इनकी रचनाएं गीतावली, कवितावली और विनय पत्रिका आदि है। महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन। महाराष्ट्र में भक्ति पंथ पंढरपुर के देवता विठोबा या विट्ठल के मंदिर के चारों ओर केंद्रित था। विठोबा को कृष्ण का अवतार माना जाता है। विठोबा पंथ के तीन अनुयायी ज्ञानेश्वर, नामदेव और तुकाराम थे। ज्ञानेश्वर इन्होंने महाराष्ट्र में भक्ति आंदोलन की शुरुआत की थी। ज्ञानेश्वर ने श्रीमद् भगवत गीता पर मराठी भाषा में भावार्थ दीपिका ज्ञानेश्वरी नामक टीका लिखी। तुकाराम ये शिवाजी के समकालीन थे। इनकी रचनाएं कृष्ण को समर्पित अमंग अभंग नाम से जानी जाती है। रामदास ये शिवाजी के राजगुरु थे। इन्होंने दासबोध नामक पुस्तक की रचना की। एकनाथ इन्होंने भावार्थ रामायण को मराठी भाषा में लिखा। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you.
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी उन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग मेडाइवल हिस्ट्री के रिलेटेड फैक्ट को देखते हैं ताकि एग्जाम में आपका कोई क्वेश्चन ना छूटे। आज का टॉपिक हम लोग देखते हैं मुगल साम्राज्य के बारे में, जिसमें मुगल कालीन इतिहास के स्रोत के बारे में देखें। साहित्यिक स्रोत बाबर, तुजुक ए बाबरी, तुर्की भाषा आत्मकथा है, गुलबदन बेगम हुमायूं नामा फारसी, अबुल फजल आयन ए अकबरी अकबरनामा, अब्बास का शेरवानी तारीख ए शेरशाही, निजामुद्दीन अहमद तबाकत ए अकबरी, जहांगीर का आत्मकथा तुजुक ए जहांगीरी, मुतमिद खां नामा ए जहांगीरी, ख्वाजा कामगार मासिर ए जहांगीरी। नेक्स्ट है अबुल हमीद पादशाहनामा, इनायत खां शाहनामा, शाहजहांनामा, बदायूनी मुख्यत अत तवारीख, मिर्जा मोहम्मद आलम आलमगिरी नामा, मुस्तैद का मासिर ए आलमगिरी, खाफी का मुस्तखाब उल लुबाब। विदेशी विवरण हम लोग देखें तो ग्राट डफ मराठों का इतिहास, कर्नल टाड राजपूतों का इतिहास, विलियम हॉकिंस 1608 से 13 ईस्वी के बीच जहांगीर के दरबार में रहा, सर टॉमस रो 1616 से 19 ईस्वी जहांगीर के दरबार में रहा। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं फ्रांसिस्को डच डॉक्टर के बारे में, जहांगीर के दरबार में रहा। Bernier French doctor, Tavernier French जौहरी, मानुची शाहजहां के दरबार में आए। अब हम लोग देखते हैं मुगल के स्मारक। बाबर का मकबरा काबुल, हुमायूं का मकबरा दिल्ली, अकबर का मकबरा सिकंदरा, जहांगीर का मकबरा लाहौर, शाहजहां का मकबरा आगरा में स्थित है। अब हम लोग मुगल वंश के बारे में देखते हैं। इसके अंतर्गत हम लोग पहले बाबर के बारे में देखते हैं, जो 1526 से 1530 ईस्वी के बीच का कार्यकाल था। तो इससे रिलेटेड हम लोग फैक्ट को देखें। मुगल साम्राज्य के संस्थापक जहीरुद्दीन मोहम्मद बाबर थे। उनका जन्म 14 फरवरी चौदह सौ तिरासी ईस्वी को फरगना में हुआ था। वह प्रीति वंश की ओर से तैमूर वंश और मातृ वंश की ओर से चंगेज खां का वंशज था। यानी कि पिता की ओर से, पिता की ओर से तैमूर का और माता की ओर से ये चंगेज खान का था। कंफ्यूजन नहीं होगा, ये अच्छे से समझ लें। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखते हैं, बाबर चौदह सौ चौरानवे ईस्वी में ग्यारह वर्ष की आयु में फरंगना की गद्दी पर बैठा। नेक्स्ट है, भारत पर आक्रमण से पहले बाबर ने काबुल, बुखारा, खुरासान और समरकंद पर विजय प्राप्त की थी। ये जगह सब इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन आता है। नेक्स्ट है, बाबर ने 1507 ईस्वी में काबुल जीतने के बाद बादशाह की उपाधि धारण की। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, इसलिए ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं बाबर का भारत पर आक्रमण। बाबर ने अपने प्रथम आक्रमण 1519 ईस्वी में बांजौर और भेरा को जीता और वापस चला गया। बाबर खैबर दर्रे से होकर आया था। कभी कभी दर्रे क्वेश्चन पूछ देता है तो इम्पोर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। दूसरा आक्रमण भी 1519 ईस्वी में हुआ और वह पेशावर से वापस चला गया। नेक्स्ट है, तीसरा आक्रमण 1520 ईस्वी में हुआ और सियालकोट के उसके अधिकार में आ गया। नेक्स्ट है, बाबर ने अपने चौथे आक्रमण 1524 ईस्वी में पंजाब के अधिकांश भाग पर कब्जा कर लिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बाबर द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध, जिसमें से पहला युद्ध हम लोग देखें काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पानीपत का प्रथम युद्ध। ये डेट कभी कभी पूछ देता है, हमेशा याद रखेंगे। तो पहला युद्ध कब हुआ था? तो 21 अप्रैल 1526 ईस्वी में। इस युद्ध में बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य हुआ था। बाबर विजयी रहा और इब्राहिम लोदी मारा गया। यहाँ से इंपॉर्टेंट फैक्ट है किसके किसके बीच में हुआ और डेट भी याद रखेंगे। बाबर ने इस युद्ध में तुगलुमा युद्ध पद्धति व तोपखाने इस युद्ध में पहली बार तोपों का प्रयोग हुआ। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है तो ध्यान रखेंगे। उस्ताद अली कुली मुस्तफ़ा बाबर और तोपची थे। उन्होंने तोपों को सजाने में उस्मानी विधि यानी कि रोमी विधि का प्रयोग किया। ये भी इम्पोर्टेंट बनता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट युद्ध के बारे में हम लोग देखें तो ये है खानवा का युद्ध। खानवा का युद्ध कब हुआ? 17 मार्च पंद्रह सौ सत्ताईस ईस्वी को। यह युद्ध बाबर और मेवाड़ के शासक राणा सांगा के बीच हुआ। युद्ध जीतने के बाद बाबर ने गाजी की उपाधि धारण की, ग्रहण की। यह भी क्वेश्चन पूछता है तो ध्यान रखेंगे किस युद्ध के बाद उपाधि धारण की थी, तो ये खानवा के युद्ध के बाद। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं चंदेरी का युद्ध, ये हुआ था 29 जनवरी पंद्रह सौ अट्ठाईस ईस्वी को। यह युद्ध बाबर और मेदिनी राय के मध्य हुआ था। इंपॉर्टेंट बनता है, ध्यान रखेंगे, जिसमें मेदिनी राय मारा गया। उसने इस युद्ध में जिहाद घोषित किया। ये भी इंपॉर्टेंट बनता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट युद्ध है घाघरा का युद्ध, मई पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी में हुआ। इस युद्ध में बाबर ने घाघरा के तट बिहार व अफगानों को पराजित किया। यह बाबर द्वारा लड़ी गई अंतिम लड़ाई थी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पानीपत युद्ध जीतने के बाद बाबर ने सरदारों को उचित इनाम दिए और हुमायूं को बाबर ने कोहिनूर का हीरा दिया। बाबर की इस उदारता के लिए कलंदर का पुकारा गया। किसे कहा गया? तो ये पानीपत के युद्ध जीतने के बाद। नेक्स्ट है बाबर ने पद में एक नवीन शैली में मुबयान को लिखा, जो मुस्लिम कानून की पुस्तक है। इंपॉर्टेंट बनता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, बाबर की आत्मकथा तुजुके बाबरी तुर्की भाषा में थी। यहाँ से बार बार क्वेश्चन पूछता है किस भाषा में थी, तो तुर्की और पुस्तक का नाम भी, इसलिए ध्यान रखेंगे। जिसे अकबर ने अब्दुल रहीम खाने खाने द्वारा फारसी भाषा में रूपांतरण कराया था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। इसमें भारत में पांच मुसलमान राज्य हैं, दिल्ली, गुजरात, बहमनी, मालवा, बंगाल, दो काफिर राज्य विजयनगर और मेवाड़ का वर्णन है। नेक्स्ट है, उसने आगरा में ज्यामितीय विधि पर नूरे अफगान नामक बाग लगवाया, जिसे आराम बाग कहा जाता है। नेक्स्ट है, 26 दिसंबर 1530 ईस्वी को बाबर की मृत्यु आगरा में हुई। पहले उसे आगरा के आराम बाग में, परंतु बाद में उसे काबुल में उसी के द्वारा चुने गए स्थान पर दफना दिया गया। इंपॉर्टेंट है, कहाँ दफनाया गया था तो काबुल में। बाबर ने मरने से पहले हुमायूं को अपना उत्तराधिकारी घोषित किया। नेक्स्ट है, हुमायूं के बारे में पढ़े तो इनका कार्यकाल 1530 से पंद्रह ईस्वी तक था। बाबर ने सबसे बड़े पुत्र हुमायूं का जन्म 6 मार्च 1508 ईस्वी को काबुल में हुआ। उनकी माँ माहत सुल्ताना थी। हुमायूं के भाई को देखें तो ये कामरान और अस्करी थे। कामरान माँ गुलरुख गुलरुख बेगम से काबुल और गंधार क्षेत्र का और हुमायूं के मुल्तान व पंजाब सौंपा। अस्करी माँ गुलखुल बेगम के संभल का क्षेत्र। हिंदाल के बारे में देखें तो माँ दिलदार बेगम के अलवर का क्षेत्र, सुलेमान मिर्जा चचेरा भाई बख्त खां का क्षेत्र था। हुमायूं ने 30 दिसंबर 1530 ईस्वी को 23 वर्ष की आयु में आगरा की गद्दी संभाली। नेक्स्ट है, हुमायूं द्वारा लड़े गए युद्ध में पहला है कालिंजर पर आक्रमण। 1531 ईस्वी को हुमायूं ने कालिंजर के शासक प्रताप रुद्रदेव पर अपना पहला आक्रमण किया, लेकिन वह असफल रहा। नेक्स्ट है, दौराहा दोरैया का युद्ध और चुनार का प्रथम घेरा पंद्रह ईस्वी। यह युद्ध हुमायूं और अफगान महमूद लोदी के मध्य हुआ, जिसमें महमूद लोदी पराजित हुआ। इसके बाद हुमायूं ने चुनारगढ़ का घेरा डाला, शेरशाह के हाथों से छीनने का प्रयत्न किया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं बहादुर शाह के संघर्ष 1535 से 36 ईस्वी तक चली, यानी कि एक साल। हुमायूं ने गुजरात के शासक को हराकर मांडू और चंपानेर के दुर्ग को जीता। नेक्स्ट है चौसा का युद्ध, काफी इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। यह युद्ध कब हुआ था तो 26 जून पंद्रह ईस्वी को। यह युद्ध हुमायूं और शेर खां के मध्य चौसा नामक स्थान पे हुआ। चौसा कर्मनाशा नदी पर स्थित था। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखेंगे। यह युद्ध में हुमायूं पराजित हुआ। युद्ध जीतने के बाद शेर खां ने शेर शाह की उपाधि धारण की। इस युद्ध में हुमायूं बड़ी मुश्किल से निजाम नामक एक भिश्ती की सहायता से गंगा पार कर सका। नेक्स्ट है कन्नौज या राम का युद्ध 17 मई 1540 ईस्वी। इस युद्ध में शेर शाह ने हुमायूं को पराजित कर आगरा और दिल्ली पर अधिकार कर लिया और हुमायूं भारत छोड़कर सिंध चला गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं हुमायूं का निष्कासित जीवन 1540 से 55 ईस्वी। इसमें 15 वर्ष के निष्कासित जीवन के दौरान हुमायूं ने हिंदाल के गुरु मीर अली अकबर जामी की पुत्री हमीदा बानो बेगम से 1541 ईस्वी में विवाह किया, जिसे कालांतर में अकबर को जन्म दिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं भारत की पुनः विजय और मृत्यु 1555 से छप्पन ईस्वी, यानी कि 15 मई 1555 को मच्छीवाड़ा के युद्ध में मुगलों की विजय हुई और पंजाब को जीत लिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं 22 जून 1555 को सरहिंद के युद्ध में मुगलों ने सिकंदर सूर को पराजित किया। इसके बाद हुमायूं ने दिल्ली, अकबरा, संभल आदि क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया। नेक्स्ट है तेईस जुलाई 1555 ईस्वी को हुमायूं एक बार फिर दिल्ली का बादशाह बना। नेक्स्ट है हुमायूं की मृत्यु दीन पनाह की पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर 24 जनवरी 1526 ईस्वी को हुई, सॉरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को। उसने अकबर को अपना उत्तराधिकारी नियुक्त किया। दिल्ली में दीन पनाह नामक नगर की स्थापना हुमायूं ने की। इंपॉर्टेंट है तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं शेर शाह सूरी शेर खां 1540 से 45 ईस्वी। शेर शाह ने उत्तर भारत में सूर्य वंश की द्वितीय अफगान साम्राज्य की स्थापना की। पहला अफगान साम्राज्य लोधी वंश का था। नेक्स्ट फैक्ट देखते हैं शेर शाह का जन्म चौदह सौ बहत्तर ईस्वी में डॉक्टर कानुंगे के अनुसार चौदह सौ छियासी ईस्वी में हुआ था। उसके बचपन का नाम फरीद था। चौदह सौ संतानवे से पंद्रह सौ अठारह ईस्वी तक निरंतर इक्कीस वर्ष तक फरीद ने अपने पिता की जागीर की देखभाल की और शासन का अनुभव प्राप्त किया। बहर खां लो, लोहानी ने फरीद को शेर को मारने के उपलक्ष्य में शेर खां की उपलब्धि दी। नेक्स्ट है शेर खां ने हजरत ए आला की उपाधि ग्रहण की और दक्षिण बिहार का वास्तविक शासक बना। नेक्स्ट है 1530 ईस्वी में शेर शाह ने चुनार के किलेदार ताज खां विधवा पत्नी लाड मलिका के से विवाह कर चुनार के किले का अधिकार किया। नेक्स्ट है पंद्रह सौ उनचालीस ईस्वी में चौसा के युद्ध में हुमायूं को पराजित करने के बाद शेर खां ने शेर शाह सुल्तान ए आदिल की उपाधि ग्रहण की और सुल्तान बना। नेक्स्ट है 22 मई 1545 ईस्वी को कालिंजर पर आक्रमण के समय तोपखाना फट जाने से शेर शाह की मृत्यु हो गई और कालिंजर का शासक किरत सिंह था। अब हम लोग मुगलों के शासन प्रबंध के बारे में देखें। इसमें केंद्रीय प्रशासन में शेर शाह स्वयं शासन का प्रधान था, उसके अंतर्गत निम्न विभाग थे। तो देखते हैं दीवाते वजारत वित्त विभाग मुख्य अधिकारी वजीर थे। दीवाने आरिज सैन्य विभाग मुख्य अधिकारी आरिज मुमालिक, दीवाने रसालत विदेशी मंत्री की भांति कार्य, दीवाने ईसा सुल्तान के आदेशों को लिखना प्रधान दीवरे मुमालिक, दीवाने काजा सुल्तान के बाद मुख्य न्यायाधीश, दीवाने बरीद गुप्तचर विभाग।
नेक्स्ट हम लोग प्रांतीय प्रशासन के बारे में देखें। सूबा शेरशाह ने सुवर्ण संपूर्ण सूबे को सरकारों में बांटकर प्रत्येक को एक सैनिक अधिकारी की देखरेख में छोड़ दिया। उनकी सहायता के लिए सूबे में एक असैनिक अधिकारी अमीन बंगाल भी नियुक्त किया गया। सरकार के बारे में देखिए, प्रत्येक सरकार में दो प्रमुख अधिकारी थे, जिन्हें सिकदार ए सिकंदरा सैनिक अधिकारी और मुंसिफ ए मुंसफा न्याय अधिकारी कहा जाता था। अब हम लोग परगना के बारे में देखते हैं। तो परगना क्या? तो ये प्रत्येक सरकार कई परगनों में बटा हुआ था, यानी छोटे छोटे राज्यों में। प्रत्येक परगने में सिकदार, सैनिक अधिकारी, एक मुंसिफ यानी दीवानी मुकदमों का निर्णय करना, एक फौजदार, खजांची और दो कानकुन क्लर्क जो हिसाब किताब होते थे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अर्थव्यवस्था के बारे में। शेरशाह ने उत्पादन के आधार पर भूमि को तीन श्रेणियों में बांटा, अच्छी, मध्यम और बुरी। उसने भूमि का निर्धारण के लिए राई फसलदारों की सूची को लागू करवाया। किसानों को संलग्न अधिकारियों के वेतन के लिए सरकार को जरीबना और मसाली लाना नामक कर देना होता था, जो पैदावार का ढाई प्रतिशत और पाँच प्रतिशत तक होते थे। नेक्स्ट है, उसने भूमि की माप के लिए सिकंदरी गज इकतीस अंगुल या बत्तीस इंच का सन की डंडी का प्रयोग करवाया। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है तो ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, शेरशाह ने लगान निर्धारण के लिए तीन प्रकार की प्रणालियाँ अपनाई, गल्ला बख्शी बटाई, नक्श मुक्ताई और कानकुत। तीसरा जब्ती जमई। किसानों के पैदावार का एक बटा तीन भाग लगान के रूप में किया जाता था। नेक्स्ट है, मुद्रा के बारे में देखें तो शेरशाह ने घिसे पिटे पुराने पूर्ववर्ती शासकों के द्वारा चलाए गए सिक्कों का चलन बंद कर दिया। नेक्स्ट है, उसकी मुद्रा व्यवस्था बहुत श्रेष्ठ थी। उसने चांदी के रुपये 180 ग्रेन और तांबे के सिक्के का दाम 380 ग्रेन चलाए। शेरशाह के समय सोने के सिक्के एक सौ सड़सठ ग्रेन अशरफी कहलाते थे। उसके समय तेईस टकसालें थी। उनके सिक्कों का नाम अरबी के साथ साथ नागरी लिपि में अंकित होता था। नेक्स्ट हम लोग देखें सड़कें व सराय। शेरशाह ने करीब सत्रह सौ सराय का निर्माण कराया, जिसकी देखभाल सिकदार करता था। उसने कई नई सड़कों का निर्माण करवाया और पुरानी सड़कों की मरम्मत करवाई, जिसमें पहला है बंगाल के सोनार गांव से आगरा, दिल्ली होते हुए लाहौर तक। यह सड़क सड़क ए आजम कहलाती थी, इसे अब ग्रांड ट्रंक रोड कहते हैं। दूसरा आगरा के बुरहानपुर तक, आगरा के चित्तौड़ तक, लाहौर से मुल्तान तक। अब हम लोग भवन और इमारतें के बारे में देखें तो शेरशाह ने रोहतासगढ़ किला, दिल्ली का पुराना किला दीन पनाह को तुड़वा कर एवं उनके अंदर किला ए कुहना, सासाराम बिहार में स्वयं का मकबरा बनवाया। कन्नौज नगर को बर्बाद कर शेरसुर नगर बसाया और पाटलिपुत्र को पटना के नाम से पुनः स्थापित किया। अन्य तत्व देखें, मलिक मोहम्मद जायसी शेरशाह सूरी कालीन के थे।
नेक्स्ट है शेर शाह का समकालीन इतिहासकार हसन अली खां था, जिसे तवारीख ए दौलत शेरशाही की रचना की थी। नेक्स्ट हम लोग अकबर के बारे में देखें तो इनका था पंद्रह सौ छप्पन से 1605 ईस्वी तक। अकबर का जन्म 15 अक्टूबर 1542 ईस्वी को अमरकोट के राजा बीरसल के महल में हुआ। उनकी माता का नाम हमीदा बानो बेगम था। वह तीन वर्ष तक अस्करी के संरक्षण में था। अकबर की हुमायूं से भेंट पुनः उस समय हुई जब हुमायूं ने काबुल और कंधार पर विजय प्राप्त की। उस समय का नाम जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर रखा गया। अकबर ने गजनी और लाहौर के सूबेदार के रूप में कार्य किया। नेक्स्ट है, हुमायूं की मृत्यु के अवसर पर वह अपने संरक्षक बैरम खां के साथ पंजाब में सिकंदर सूर से युद्ध कर रहा था। अकबर का राज्याभिषेक पंजाब में गुरदासपुर ज़िले के निकट कलानौर नामक स्थान पर 14 फरवरी पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी को बैरम खां की देखरेख में मिर्जा अबुल कासिम ने किया। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखेंगे। अब हम लोग देखते हैं बैरम खां के संरक्षण में अकबर पंद्रह सौ छप्पन से साठ। अकबर ने बैरम खां को अपना वकील यानी वजीर नियुक्त किया। उसे खां ने खाना की उपाधि प्रदान की। अकबर की प्रारंभिक कठिनाइयों का हल निकालने और भारत में मुगल साम्राज्य की सुरक्षा करने का श्रेय बैरम खां को था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं पानीपत का दूसरा युद्ध पाँच नवंबर पंद्रह सौ छप्पन ईस्वी। पानीपत का दूसरा युद्ध वास्तव में अकबर के संरक्षक बैरम खां और मोहम्मद आदिल शाह सूर के वजीर हेमू, जिसने दिल्ली पर अधिकार कर विक्रमादित्य का उपाधि धारण की, वह इस उपाधि को धारण करने वाला भारत का चौदहवां शासक था के मध्य हुई, जिसमें हेमू पराजित और मृत्यु हो गई। नेक्स्ट देखते हैं 1560 ईस्वी में बैरम खां का पतन हो गया। अकबर ने उसे मल्ला चले जाने को कहा, मल्ला मक, सॉरी मक्का जाने को कहा और मक्का जाते वक्त पाटन गुजरात नामक स्थान पर मुबारक खां नामक एक अफगान ने बैरम खां की हत्या कर दी। इसका क्वेश्चन पूछता है, ध्यान रखेंगे किसने हत्या कर दी थी। अब हम लोग देखते हैं पर्दा शासन 1560 से पंद्रह ईस्वी। बैरम खां की मृत्यु के बाद अफगान पर शाही हरम का प्रभाव रहा, जिसमें महाअनंगा का प्रभाव सर्वाधिक था, लेकिन अदम खां महामंगा का पुत्र मृत्युदंड पंद्रह सौ बासठ ईस्वी और महामंगा की मृत्यु पंद्रह सौ बासठ ईस्वी के बाद अकबर ने स्वयं को अपने निकटस्थ संबंधियों का प्रभाव से मुक्त कर लिया। पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में दास प्रथा का अंत हुआ और पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में तीर्थ यात्रा कर की समाप्ति, पंद्रह सौ चौंसठ में जजिया कर की समाप्ति। ये इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान रखेंगे, यहाँ से क्वेश्चन बनता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून पंद्रह सौ छिहत्तर ईस्वी। यह युद्ध राणा प्रताप मुगल नेतृत्व राजा मानसिंह और आसफ खां के मध्य हल्दी घाटी में हुआ। इस युद्ध में राणा प्रताप पराजित हुआ।
राणा प्रताप की मृत्यु पंद्रह ईस्वी में हुई। नेक्स्ट है अकबर की मृत्यु 25 से 26 अक्टूबर 1605 ईस्वी को हुई। उसे बौद्ध प्रभाव से निर्मित सिकंदरा अकबर के मकबरे के दफनाया गया। अकबर की मृत्यु के समय उसका एकमात्र जीवित पुत्र सलीम था। नेक्स्ट है अकबर की राजपूत नीति। अकबर की राजपूत नीति दमन और समझौते की थी। उसने राजपूतों से वैवाहिक संबंधों की शुरुआत की। अकबर ने आमेर के राजा भारमल की पुत्री हरकाबाई से विवाह किया, जिससे उत्पन्न पुत्र का नाम सलीम था। अब हम लोग देखते हैं अकबर के दरबार के नौरत्न। बीरबल यानी कि महेश दास। अकबर ने सबसे सबसे राजा एवं कवि प्रिय की उपाधि प्रदान की। दूसरा टोडरमल, वह अकबर का वित्त मंत्री था। उसे भूमि माप के आधार पर लगान की पद्धति का विकास किया। मान सिंह वह अकबर का सेनापति था। तानसेन रामतनु पांडे वह अकबर के दरबार का प्रसिद्ध गायक था। वह ग्वालियर से संबंधित था। उनका मकबरा भी ग्वालियर में है। अकबर ने तानसेन को काठा मरवान पानी उपाधि प्रदान की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुल्ला दो प्याजा, ये प्याज से अधिक प्रेम होने के कारण इसे मुल्ला दो प्याजा कहा जाता था। हकीम हुमाम वह शाही विद्यालय के प्रमुख था। फैजी व अबुल फजल का भा, बड़ा भाई था। उसे लीलावती गणित की पुस्तक का फारसी अनुवाद भाषा में अनुवाद किया था। आठवां था अब्दुल रहीम खाने खाना, वह बैरम खां का पुत्र था। नेक्स्ट है अबुल फजल, इसने अकबरनामा फारसी एवं आईने अकबरी की रचना की। यह अकबर के शासनकाल का सरकारी गजट माना जाता है। 1602 ईस्वी में सलीम के इशारे पर ओरछा के राजा वीर सिंह बुंदेला ने अबुल फजल की हत्या कर दी। अब हम लोग देखते हैं अकबर का साम्राज्य विस्तार। इसमें पहला मालवा राजधानी सारंगपुर पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में पराजित शासक बाज बहादुर मुगल सेनापति आदम खां। चुनार ये पंद्रह सौ इकसठ ईस्वी में आसफ खां सेनापति था। गोंडवाना पंद्रह सौ चौंसठ ईस्वी में वीर नारायण पराजित शासक और मुगल सेनापति आसफ खां। राजस्थान में आमेर जयपुर पंद्रह सौ बासठ ईस्वी में पराजित शासक भारमल और मुगल सेनापति स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार की। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मेड़ता पंद्रह सौ बासठ ईस्वी और जयमल था पराजित शासक और सैफुद्दीन सेनापति। मेवाड़ पंद्रह सौ अड़सठ ईस्वी उदय सिंह पराजित शासक और अकबर सेनापति। हल्दीघाटी युद्ध में हुआ था। इसमें रणथंभौर में पंद्रह सौ हल्दीघाटी युद्ध पंद्रह सौ छिहत्तर में महाराणा प्रताप शासक पराजित शासक था और सेनापति आसफ खां और मान सिंह। रणथंभौर पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में सुजन राय था पराजित शासक और अकबर एक भगवान दास। कालिंजर उत्तर बांदा उत्तर प्रदेश में पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में रामचंद्र पराजित शासक मनुज खां सेनापति। मारवाड़ पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में चंद्रसेन स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार की। बीकानेर पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में पराजित शासक राय कल्याणमल और सेनापति स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार की। जैसलमेर पंद्रह सौ सत्तर ईस्वी में हरराय इसके अपराजित शासक थे और सेनापति स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार की। नेक्स्ट है गुजरात प्रथम युद्ध में पंद्रह सौ बहत्तर ईस्वी में मुजफ्फर खां तृतीय पराजित सेना शासक और अकबर सेनापति। द्वितीय में पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में मोहम्मद हुसैन मिर्जा, इसमें पराजित शासक और अकबर सेनापति। बिहार एवं बंगाल पंद्रह सौ चौहत्तर से छिहत्तर दाऊद खां पराजित शासक और सेनापति मुनीस खां एवं अकबर। नेक्स्ट हम लोग देखें काबुल पंद्रह सौ इक्यासी ईस्वी हकीम मिर्जा पराजित शासक और सेनापति मानसिंह एवं अकबर। कश्मीर में पंद्रह सौ छियासी ईस्वी में याकूब खां पराजित शासक भगवान दास और कासिम खां सेनापति। सिंध पंद्रह सौ नब्बे ईस्वी में जानी बेग पराजित शासक और अब्दुल रहीम खाने खाना ये थे सेनापति। उड़ीसा पंद्रह सौ नब्बे से बिरानवे निसार खां पराजित शासक मानसिंह सेनापति। बलूचिस्तान पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी पन्नी अफगान पराजित शासक मीर मासूक सेनापति। कंधार पंद्रह सौ पंचानवे ईस्वी मुजफ्फर हुसैन पराजित शासक मुगल सरदार साहेब को स्वेच्छा से किला सौंप दिया। नेक्स्ट है दक्षिण भारत में खानदे पंद्रह सौ इक्यानवे ईस्वी में अली खां पराजित शासक स्वेच्छा से अधीनता स्वीकार की। अहमदनगर सोलह सौ ईस्वी बहादुर निजाम शाह खाने खाना शाहजादा मुराद। नेक्स्ट है असीरगढ़ सोलह सौ एक ईस्वी मीरन बहादुर पराजित शासक। ये अकबर यह उनका अंतिम अभियान था। ये भी पूछ सकता है कौन सा, तो असीरगढ़ दक्षिण भारत में यह अकबर का अंतिम अभियान था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं अकबर की धार्मिक नीति। अकबर की धार्मिक नीति का उद्देश्य सार्वभौमिक सहिष्णुता थी। इसमें पहला इबादत खाना प्रार्थना भवन पंद्रह सौ पचहत्तर ईस्वी अकबर ने फतेहपुर सीकरी के में दार्शनिक एवं धार्मिक विषयों पर वाद विवाद के लिए इबादत खाना स्थापित करवाया। पहले यह केवल इस्लाम धर्म के लोगों के लिए खुला था, परंतु पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी में सभी धर्म के लोग इबादत खाना जाने लगे। नेक्स्ट है अकबर ने विभिन्न धर्म के विद्वानों को इबादत खाना में आमंत्रित किया, जिसके प्रमुख थे जैन धर्म से चिंद चंद सूरी, हरि विजय सूरी, विजय सेन सूरी, पारसी धर्म से दस्तूर मेहर जी राणा, ईसाई धर्म से मोसराज एकाविबा और हिंदू धर्म से पुरुषोत्तम और देवी। मजहरनामा घोषणा पत्र पंद्रह सौ उनासी ईस्वी। मजहरनामा द्वारा अकबर ने स्वयं को धर्म के मामले में सर्वोच्च बना दिया। इसके बाद उसने सुल्तान ए आदिल की उपाधि धारण की। नेक्स्ट है दीन ए इलाही पंद्रह सौ बिरासी ईस्वी। अकबर ने सभी धर्मों में समस्त सामंजस्य स्थापित करने के लिए दीन ए इलाही अबुल फजल के अनुसार तौहीद ए इलाही स्थापना की। बीरबल इसे स्वीकार करने वाला प्रथम और अंतिम हिंदू था।
सुलह कुल इसके द्वारा अकबर ने सार्वभौमिक सौहार्द व शांति स्थापित करने की कोशिश की। अकबर ने हरिविजय सूरी को जगत गुरु व चिन्ह चंद्र सूरी को युग प्रधान की उपाधि प्रदान की। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सामाजिक कार्य। अकबर ने तुलादान, पायबोस, झरोखा दर्शन जैसी पारसी परंपरा को शुरू किया। बराउद्दीन ने फतेहपुर सीकरी का खाका तैयार किया था। अकबर ने सती प्रथा को रोकने का प्रयास किया, विधवा विवाह कानूनी मान्यता दी, शराब बिक्री पर रोक लगाई और लड़के लड़कियों के विवाह की उम्र सोलह वर्ष और चौदह वर्ष निर्धारित की। नेक्स्ट है मनसबदारी व्यवस्था। अकबर ने पंद्रह सौ चौहत्तर ईस्वी में मनसबदारी व्यवस्था के आधार पर सैन्य संगठन किया। यह व्यवस्था सैन्य व्यवस्था का आधार थी। प्रत्येक सैनिक अधिकारी मनसब पद प्रदान किया गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं इस व्यवस्था का मुख्य आधार दशमलव प्रणाली था। मीर बख्शी मनसबदारों की सूची रखता था। बाद में अकबर ने मनसबदारी व्यवस्था में जात और सवार के पदों का आरंभ किया था। नेक्स्ट है लगान व्यवस्था। राज्य की आय की प्रमुख साधन लगान भूमि कर था। अकबर कालीन लगान व्यवस्था श्रेष्ठतम लगान पद्धति थी। दहसाला व्यवस्था पंद्रह सौ अस्सी से टोडरमल ने प्रारंभ किया। उसका मुख्य सहायक ख्वाजा शाह मंसूर था। नेक्स्ट प्रणाली कनकुत प्रणाली, इसमें फसल देखकर पैदावार का अंदाजा लगाया जाता था। नेक्स्ट है भूमि नापने के लिए पंद्रह सौ छियासी से सतासी ईस्वी में गज इलाही इकतालीस अंगुल साढ़े तैंतीस इंच का प्रयोग आरंभ किया गया। राज्य का हिस्सा पैदावार एक बटा तीन भाग होता था। नेक्स्ट है गल्ला बख्ती बटाई, फसल का किसान एवं राज्य में बंटवारा, जब्ती का नकदी पैदा पैमाइश और गल्ले की किस्म के आधार पर लगान तय करना। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को एक दो बार सुन लें ताकि आपका रिवीजन हो जाए और आपका यहाँ से कोई क्वेश्चन ना छूटे। तो आज के लिए इतना है दोस्तों, फिर मिलते हैं दूसरे वीडियो में। Thank you. Hello दोस्तों, स्वागत है आपका प्रियंका Learning Classes में। सड़सठवीं बीपीएससी, बिहार एसएससी, बिहार दरोगा, सीडीपीओ, जेपीएससी इन सभी एग्जाम को ध्यान में रखते हुए क्राउन पब्लिकेशन की सीरीज चलाई जा रही है। इसके अंतर्गत हम लोग मेडाइवल हिस्ट्री के टॉपिक को देखते हैं ताकि एग्जाम में कोई क्वेश्चन न छूटे। तो आज का टॉपिक हम लोग देखते हैं मुगल काल के प्रमुख साहित्यिक कार्य। तो इसमें पहला फैक्ट है, अकबर का काल हिंदी साहित्य के लिए स्वर्ण काल का कहा जाता है। अब्दुल रहीम खान खाना ने रहित सतकई की रचना की थी।
नेक्स्ट हम लोग प्रमुख अनुवाद देखें तो महाभारत का अनुवाद नकीम खां, बदायूनी, अबुल फजल, फैजी आदि विद्वानों द्वारा रजमनामा के नाम से किया। नेक्स्ट फैक्ट देखते हैं, बदायूनी ने रामायण का अनुवाद किया। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आता है, इसलिए ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट फैक्ट हम लोग देखें, बदायूनी ने अथर्ववेद का अनुवाद शुरू किया, जिसे हाजी इब्राहिम सरहिंदी ने पूरा किया, यानी कि स्टार्ट किया था बदायूनी ने और पूरा किया था इब्राहिम सरहिंदी ने। नेक्स्ट देखते हैं, लीलावती का अनुवाद फैजी ने किया, राजतरंगिणी का अनुवाद मोहम्मद साबादी ने, कालिया दमन का अबुल फजल ने, नल दमयंती का फैजी ने अनुवाद किया। नेक्स्ट है, अबुल फजल ने पंचतंत्र का अनुवाद कर उसका नाम अनवर ए सादात रखा। नेक्स्ट हम लोग देखें, अकबर के दरबार में प्रमुख चित्रकार थे। चित्रकार में कौन कौन थे? तो दसवंत, इनका नाम तो हमेशा सुने होंगे, बसावन, मीर सैयद अली और अब्दुल रहमत। नेक्स्ट हम लोग देखें स्थापत्य कला मुगल काल के, जिसमें अकबर ने आगरा का किला बनवाया, किले के अंदर जहांगीरी महल और अकबरी महल का भी निर्माण करवाया। किसका? जहांगीरी महल और अकबरी महल का भी। नेक्स्ट फैक्ट देखिए, आगरा के कुछ दूरी पर फतेहपुर सीकरी का निर्माण भी करवाया, जिसके कुल प्रमुख भवन है दीवाने आम, दीवाने खास, शेख सलीम चिश्ती का मकबरा, एक सौ छिहत्तर फीट ऊंचा बुलंद दरवाजा, जोधाबाई का महल, पंचमहल, मरियम महल। अन्य तथ्य हम लोग देखें, 1575 से छिहत्तर ईस्वी में संपूर्ण साम्राज्य बारह सूबों में बटा गया। दक्षिण की विजय के बाद संख्या पंद्रह हो गई। नेक्स्ट है, पंद्रह सौ तिहत्तर से चौहत्तर में गुजरात विजय के बाद मनसबदारी प्रथा आरंभ हुई। नेक्स्ट है, अकबर के दरबार में ईसाइयों के जेसुइट मिशन तीन बार आया, जिसका प्रथम बार नेतृत्व कादर इकाबिया ने किया था। नेक्स्ट है, अकबर ने 1577 ईस्वी में दिल्ली में शाही टकसाल बनवाई, जिसका प्रधान ख्वाजा अबुल मोहम्मद था। उसने मुहर नामक एक सोने का सिक्का और 101 तोले का सबसे बड़ा सोने का सिक्का सरब और 10 रुपये मूल्य के बराबर गोलाकार सिक्का इलाही चलाया। चांदी का सिक्का जलाली एवं तांबे का सिक्का दाम कहलाता था। नेक्स्ट है जहांगीर, जिसका शासनकाल 1605 से 27 ईस्वी तक था। इससे रिलेटेड फैक्ट को देखें तो जहांगीर सलीम का जन्म 30 अगस्त पंद्रह सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ था। उनके माता आमेर जयपुर के राजा भारमल की पुत्री हरकाबाई मरियम उज्जमानी थी। अकबर सलीम को शेखू बाबा पुकारता था।
नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, जहांगीर का प्रमुख शिक्षक बैरम खां का पुत्र अब्दुल रहीम खान खाना था। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, जहांगीर का विवाह और पुत्र। तो जहांगीर का विवाह मानबाई शाह बेगम राजा बहन राजा मान सिंह की बहन खुसरो के से हुआ था और दूसरा जगत गोसाई राजा उदय सिंह की पुत्री खुर्रम शाहजहां। तीसरा में देखिए साहब ए जमाल परवेज और चौथा अन्न बेगम शहरयार। नेक्स्ट देखते हैं, जहांगीर का राजाभिषेक 29 अक्टूबर 1605 को आगरा के किले में हुआ और उसने नसरुद्दीन मोहम्मद जहांगीर बादशाह गाजी की उपाधि धारण की। नेक्स्ट है, बादशाह बनने के बाद उसने बारह आदेश जारी किए, जिसमें प्रमुख इस प्रकार हैं, शराब व मादक पदार्थों का निर्माण व बिक्री पर रोक। नेक्स्ट है, रविवार अकबर का जन्म दिवस और बृहस्पतिवार जहांगीर के राजाभिषेक का दिन को पशुवध बंद करवाया। इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछता है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है, दंड स्वरूप नाक व कान काटने की प्रथा का अंत किया। किसानों की भूमि पर जबरन अधिकार पर रोक दिया। नेक्स्ट है, खुसरो का विद्रोह सोलह सौ सौ ईस्वी में सोलह सौ छः ईस्वी में जहांगीर के बड़े पुत्र खुसरो ने विद्रोह किया और आगरा में से भाग निकला। श्री गुरु अर्जुन देव उसकी मदद की। सोलह सौ इक्कीस ईस्वी में खुर्रम ने खुसरो को मरवा दिया। जहांगीर ने अर्जुन देव की खुसरो की मदद करने के लिए मृत्यु दंड दे दिया। साम्राज्य विस्तार देखे तो जहांगीर ने मेवाड़ के साथ युद्ध कर संधि की, जिसमें मेवाड़ के राणा अमर सिंह ने मुगलों का आधिपत्य स्वीकार किया और मेवाड़ पुनः प्राप्त किया। नेक्स्ट फैक्ट देखिए, दक्षिण में खुर्रम ने अहमदनगर को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। 1617 ईस्वी में अहमदनगर और मुगलों की संधि हो गई। बीजापुर के राजा ने खुर्रम को मूल्यवान उपहार दिए और बदले में जहांगीर ने उसे फजनद पुत्र की उपाधि दी। खुर्रम की इस सफलता के लिए जहांगीर ने उसे शाहजहां की उपाधि प्रदान की। नेक्स्ट फैक्ट है, जहांगीर के काल में कांगड़ा पर मुगलों ने विजय प्राप्त की। नेक्स्ट है, जहांगीर के समय 1622 ईस्वी में कंधार भारत के हाथ से निकलकर शाह अब्बास के हाथ में चला गया। नेक्स्ट फैक्ट देखिए 1622 और 23 में शाहजहां और 1626 ईस्वी में महाबत खां ने जहांगीर के खिलाफ विद्रोह कर दिया था। महाबत खां ने जहांगीर को झेलम नदी के किनारे बंदी बनाया था। नूरजहां ने महाबत खां के विद्रोह को कुचलने में अहम भूमिका निभाई। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं यूरोपीय निवासियों का आगमन हुआ था जहांगीर के काल में। तो जहांगीर के दरबार में सबसे पहले पुर्तगाली आए। जहांगीर ने उन्हें स्वतंत्रता के साथ साथ अतिरिक्त सहायता भी दी। वह जेदुई पटारियों पतारियों खासकर फादर जेवियर से बहुत प्रभावित था। नेक्स्ट है, अंग्रेज भी व्यापारिक सुविधाओं का फायदा उठाना चाहते थे और William Hawkins, Sir Thomas Roe, William Finch, Edward Terry Jahangir के दरबार में आए। जहांगीर ने हॉकिंस को 400 का मनसब दिया था।
नेक्स्ट है, जहांगीर ने सोलह सौ छः ईस्वी में नौरोज नौ दिन का पारसी त्यौहार धूमधाम से मनाया। उसने आगरा के किले के कुछ दूर तक घंटियाँ लगवाई, जिसमें एक स्वर्ण जंजीर लगी थी। कोई भी व्यक्ति घंटी बजाकर सीधे बादशाह से संपर्क कर सकता था। नेक्स्ट है, जहांगीर का सबसे बड़ा गुण उसकी न्यायप्रियता थी। नेक्स्ट है, जहांगीर ने दो असप्पा सी असप्पा की प्रथा चलाई। दो असप्पा में मनसबदार को अपने सबार पद के दो गुना घोड़े रखने होते थे और सी असप्पा में तीन गुना अधिक। नेक्स्ट है, नूरजहां। नूरजहां के बचपन का नाम मेहरुनिसा था। उन्नीस सौ चौरानवे में मेहरुनिसा की शादी अली कुली बेग के साथ हुई। अली कुली बेग की मृत्यु के बाद मई 1611 में जहांगीर ने उसे विवाह किया और उसे नूर महल व नूरजहां की उपाधि दी। 1613 में नूरजहां को पदम हिंसी या बादशाह बेगम बनाया गया। उसने नूरजहां गुट का निर्माण किया। नूरजहां का प्रभुत्व शासन में बढ़ता गया, जिसके कारण शाहजहां ने विद्रोह किया। 1621 ईस्वी में नूरजहां ने शेर अफगान असी कुली बेग से पैदा हुई थी। अपनी पुत्री लाडली बेगम की शादी शहरयार से कर दी। जहांगीर की मृत्यु के बाद नूरजहां ने शहरयार को बादशाह घोषित कर दिया। नूरजहां की मां असमत बेगम ने उसकी मुख्य परामर्शदात्री थी और इत्र का आविष्कार मानी जाती है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, इत्र का आविष्कार किसने किया था? तो माँ असमत बेगम ने किया था। नेक्स्ट है, जहांगीर ने अपनी जीवन गाथा तुजुके जहांगीरी की रचना फारसी में की थी। यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, ध्यान रखेंगे। चित्रकला के बारे में देखें तो मुगल काल में चित्रकला चरमोत्कर्ष जहांगीर के काल में आया। उसके बाद दरबार में उस्ताद मंसूर और अबुल हसन उसे महत्वपूर्ण चित्रकार थे। जहांगीर ने अबुल हसन को नासिर नादिर उल जमात एवं उस्ताद मंसूर को नादिर उल असर की उपाधि प्रदान की थी। जहांगीर ने हेरात के चित्रकार अजा अकारिया के नेतृत्व में आगरा में एक चित्र चित्रणशाला की स्थापना की। नेक्स्ट है स्थापत्य कला। मुगल की स्थापत्य कला में जहांगीर ने आगरा के निकट सिकंदरा में अकबर का मकबरा, लाहौर की मस्जिद बनवाई। जहांगीर के काल में अंतिम भाग में पूरी तरह संगमरमर की इमारतें बनवाने का तथा दीवारों को फूलदार आकृतियों में सजाने का चलन शुरू हुआ। साज सज्जा की यह शैली जराऊ नक्काशी पियद्रा द्यूरा कहलाती है। नेक्स्ट देखिए, नूरजहां द्वारा आगरा में बनवाया गया उसके पिता एतमादुद्दौला का मकबरा पिचिकारी और संगमरमर के पत्थर के प्रयोग के कारण अद्वितीय है। नेक्स्ट है, जहांगीर की मृत्यु 28 अक्टूबर 1627 को भीमबार नामक स्थान पर हुई थी। उसने लाहौर में दफनाया गया, जहां बाद में नूरजहां ने एक मकबरा बनवाया।
नेक्स्ट है शाहजहां सोलह सौ सत्ताईस से अंठावन ईस्वी। शाहजहां खुर्रम का जन्म पाँच जनवरी पंद्रह सौ बिरानवे ईस्वी को लाहौर में हुआ। उसकी माता मारवाड़ के शासक उदय सिंह की पुत्री जगत गोसाई थी। खुर्रम का विवाह सोलह सौ बारह ईस्वी में आसफ खां की पुत्री अर्जुमंद बानो बेगम के साथ हुआ, जो बाद में मुमताज महल के नाम से विख्यात हुई। नेक्स्ट है, सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में जब जहांगीर की मृत्यु हुई, तब शाहजहां दक्षिण भारत में था। उसकी ससुर आसफ खां और ख्वाजा अबुल हसन ने कूटनीतिक चाल के तहत खुसरो के पुत्र the power बख्श को सिंहासन पर बैठाया। शाहजहां के आदेश पर उसके सभी प्रतिद्वंदियों को the power बख्श को समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट है, चार फरवरी सोलह सौ अट्ठाईस ईस्वी को शाहजहां आगरा में अबुल मुजफ्फर शहाबुद्दीन मोहम्मद साहिब किरण एसानी की उपाधि लेकर गद्दी पर बैठा। उसके आसिफ खां और चाचा और महाबत खां को खाने खाना की उपाधि दी। अब हम लोग प्रमुख विद्रोह देखें। सोलह सौ अट्ठाईस से पैंतीस ईस्वी में बुंदेला नायक जुझार सिंह का विद्रोह हुआ। सोलह सौ अट्ठाईस से इकतीस ईस्वी में खाने खाना लोदी के नेतृत्व में अफगानों का नेतृत्व हुआ। मुगल बादशाह के द्वारा पुर्तगालियों द्वारा नमक के व्यापार का एकाधिकार दिया गया, लेकिन उसने उद्दंडता के कारण शाहजहां सोलह सौ बत्तीस ईस्वी में हुगल के क्षेत्र पर अधिकार कर लिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं साम्राज्य विस्तार। शाहजहां ने दक्षिण भारत में महाबत खां के नेतृत्व में अहमदनगर पर सोलह सौ तैंतीस ईस्वी में आक्रमण कर उसे मुगल साम्राज्य में मिला लिया। नेक्स्ट गोलकुंडा के शासक अब्दुल्ला कुतुबुद्दीन कुतुब ने 1636 ईस्वी में मुगलों की संधि कर ली। इस संधि के कारण शाहजहां ने औरंगज़ेब दक्षिणी का, दक्षिण का सूबेदार बनाया और औरंगाबाद औरंगाबाद के मुगलों को दक्षिण के सूबों की राजधानी बनाया गया। औरंगज़ेब दक्षिण के, दक्षिण का सूबेदार पहली बार 1636 से 44 ईस्वी तक रहा और दूसरे बार सोलह सौ बावन से सोलह ईस्वी में दोबारा सूबेदार बना। नेक्स्ट है, मीर जुमला जो हीरे और कीमती पत्थरों का व्यापारी था, अपनी योग्यता के, योग्यता से गोलकुंडा का प्रधानमंत्री बना था। उसने भी मुगलों को संरक्षण स्वीकार कर लिया। मीर जुमला के सहयोग से ही बीजापुर ने औरंगज़ेब की संधि की थी और 1636 ईस्वी में बीजापुर ने मुगल आधिपत्य स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं मुमताज़ महल के बारे में। शाहजहां की सभी प्रमुख संतानों मुमताज़ से ही उत्पन्न हुई थी। उनकी चौदह संतानें में से सात ही जीवित रहे और इनमें चार पुत्र और तीन पुत्रियाँ थी। ये थे जहाँ आरा सोलह सौ चौदह ईस्वी, दारा शिकोह सोलह सौ पंद्रह ईस्वी, शाह शुजा सोलह सौ सोलह ईस्वी, रोशन आरा सोलह सौ सत्रह ईस्वी, औरंगज़ेब सोलह सौ अठारह ईस्वी, मुराद बख्श सोलह सौ चौबीस ईस्वी और गौहर आरा सोलह सौ इकतीस ईस्वी। इसमें से प्रत्येक ने उत्तराधिकार के युद्ध में भाग लिया। जहाँ आरा दारा शिकोह के पक्ष में थी, रोशन आरा औरंगज़ेब के पक्ष में और गौहर आरा ने मुराद बख्श का पक्ष लिया। नेक्स्ट है अर्जुमंद बानो बेगम मुमताज़ महल की मृत्यु 1631 ईस्वी में प्रसव पीड़ा के दौरान बुरहानपुर में हुई। उसकी कब्र पर शाहजहां ने ताजमहल बनवाया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं स्थापत्य कला। शाहजहां के काल स्थापत्य कला का स्वर्ण काल था। उसने दिल्ली का लाल किला और जामा मस्जिद, आगरा के किले में मोती मस्जिद, दीवाने आम, दीवाने खास, ताजमहल, लाहौर के किले में दीवाने आम, शाह बुर्ज, शीश महल, नौलखा और ख्वागाह बनवाया। नेक्स्ट है उसने रावी नहर लाहौर तक बनवाई और तीन नहर ए साहिब को ठीक करवाकर उसे साठ मील लंबा कराया और उसका नाम नहर ए शाह रखा। नेक्स्ट है आगरा की जामा मस्जिद शाहजहां की मृत्यु जहां आरा ने बनवाई थी। नेक्स्ट है ताजमहल का निर्माण करने वाला मुख्य कलाकार उस्ताद अहमद लाहौरी था, जिसे शाहजहां ने नादिर उज असर की उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट है संसार का सबसे प्रसिद्ध कोहिनूर हीरा शाहजहां के पास था। नेक्स्ट है साहित्यिक कार्य गंगाधर और जगन्नाथ पंडित गंगा लहरी के लेखक शाहजहां के राजकवि थे। नेक्स्ट है आचार्य सरस्वती और सुंदर दास सुंदर श्रृंगार और सिंहासन बत्तीसी के लेखक को राजकीय संरक्षण प्राप्त था। नेक्स्ट है अब्दुल हमीद लाहौरी ने पादशाहनामा लिखा, इनायत खान ने शाहजहां नामा का रचना की। नेक्स्ट है दारा शिकोह संस्कृत, अरबी और फारसी का विद्वान था। उसने अनेक पुस्तकों को फारसी में अनुवाद करवाया। मुंशी बनवारी दास ने प्रबुद्ध चंद्रोदय और इब्न हरिकरण ने रामायण का अनुवाद किया। दारा शिकोह ने उपनिवेशों का अनुवाद सीर ए अकबर के नाम से किया। नेक्स्ट है उत्तराधिकारी का युद्ध और शाहजहां का शाहजहां का अंत। शाहजहां के पुत्रों के उत्तराधिकारी के लिए युद्ध हुआ और जिसमें औरंगज़ेब विजयी हुआ। यह युद्ध थे बहादुरपुर का युद्ध फरवरी अठारह सोलह सौ अंठावन ईस्वी। इस युद्ध में शाह शुजा शाही सेना से पराजित हुआ। दूसरा धर्मत का युद्ध औरंगज़ेब का मुराद की सेनाओं ने शाही सेना को पराजित किया। सामूगढ़ का युद्ध उनतीस मई सोलह सौ अंठावन ईस्वी औरंगज़ेब को मुराद की सेनाओं ने दारा को पराजित किया। इस युद्ध के बाद शाहजहां कैदी बना लिया गया। कैद में आठ वर्ष रहने के बाद 22 जनवरी सोलह सौ छियासठ ईस्वी में शाहजहां की मृत्यु हो गई। नेक्स्ट है खजवा का युद्ध औरंगज़ेब ने शाह शुजा को पराजित किया। देवराई का युद्ध औरंगज़ेब ने अजमेर में निकट देवराई के दर्रे में दारा को परास्त कर कैद कर लिया और 30 अगस्त सोलह सौ उनसठ में उसका कत्ल कर दिया।
नेक्स्ट है अन्य तत्व। फ्रेंच यात्री बनियर ने इटली का यात्री पनुची ने शाहजहां का शासन का वर्णन किया। शाहजहां का रत्न जड़ित सिंहासन तख्ते हाउस था, तख्ते था उस जिसमें कोहिनूर हीरा जड़ा था। नेक्स्ट है शाहजहां ने दारा को शाह बुंदल इकबाल का उपाधि प्रदान की थी। नेक्स्ट है शाहजहां ने संगीतज्ञ लाल खां को गुण समुद्र गुण समुद्र की उपाधि दी थी। नेक्स्ट है शाहजहां ने सिजदा और पायबोस की प्रथा को समाप्त कर उसके स्थान पर चहार तस्मील की प्रथा शुरू करवाई। नेक्स्ट है औरंगज़ेब सोलह सौ अंठावन से सत्रह सौ सात ईस्वी। औरंगज़ेब का जन्म 24 अक्टूबर 1618 ईस्वी को उज्जैन के निकट दोहन नामक स्थान पर हुआ था। सोलह अठारह मई सोलह सौ सैंतीस ईस्वी को औरंगज़ेब का विवाह रबिया बीबी से हुआ था। नेक्स्ट है, उसका राजाभिषेक दो बार हुआ। पहला राज्याभिषेक 21 जुलाई सोलह सौ अंठावन ईस्वी को आगरा में हुआ और दूसरी दिल्ली में 15 जून सोलह सौ उनसठ को हुआ। वह अब्दुल मुजफ्फर मोहिउद्दीन मोहम्मद औरंगज़ेब बहादुर आलमगीर पातशाह गाजी की उपाधि धारण कर मुगल सिंहासन पर बैठा। नेक्स्ट है, जनता के आर्थिक कष्टों का निवारण के लिए शाहदारी आंतरिक परागमन शुल्क को पानदारी व्यापारिक चुंगियों आदि करों को समाप्त कर दिया। औरंगज़ेब ने कुरान को अपने शासक का आधार बनाया और उसने देश को दार उल हर्ब के स्थान पर दार उल इस्लाम में परिवर्तित करना चाहा। उसने अपने सिक्कों पर कलमा खुदवाया, नौरोज का आयोजन, सार्वजनिक संगीत समारोह, भाग उत, भाँग उत्पादन, शराब पीने तथा जुआ खेलने पर प्रतिबंध लगा दिया। औरंगज़ेब ने सोलह ईस्वी में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया, हिंदुओं पर तीर्थ यात्रा कर लगाया। सोलह सौ अड़सठ ईस्वी में हिंदू त्योहारों को मनाए जाने पर रोक लगा दी। नेक्स्ट औरंगज़ेब ने अपने शासन के ग्यारहवें वर्ष झरोखा दर्शन और बारहवें वर्ष में तुलादान प्रथा को भी समाप्त कर दिया। उसने सोलह सौ उनासी उनासी ईस्वी में जजिया कर पुनः लगा दिया, लेकिन 1704 ईस्वी में दक्कन से यह हट यह कर हटा लिया गया। नेक्स्ट है, उसके काल में सर्वाधिक रुपए की ढलाई हुई और उसने अंतिम काल में ढाले गए सिक्कों पर मीर अब्दुल बाकी साहबाई द्वारा रचित एक पद अंकित करवाया। नेक्स्ट है, औरंगज़ेब ज़िंदा पीर और शाही दरवेश भी कहा जाता है। औरंगज़ेब ने सर्वाधिक हिंदू अधिकारियों की नियुक्ति की थी और उसी के समय मुगल प्रांतों की संख्या अधिक इक्कीस थी। औरंगज़ेब के समय प्रमुख विद्रोह अफगान विद्रोह सोलह सौ सड़सठ ईस्वी, जाट विद्रोह सोलह सौ उनहत्तर ईस्वी, सतनामी विद्रोह सोलह सौ बहत्तर ईस्वी, बुंदेला विद्रोह सोलह सौ इकसठ ईस्वी, शाहजादा अकबर का विद्रोह सोलह सौ इक्यासी ईस्वी, औरंगज़ेब अंग्रेज़ों का विद्रोह सोलह सौ छियासी ईस्वी, राजपूतों का विद्रोह सोलह सौ उनासी से सत्रह सौ नौ ईस्वी, सिख विद्रोह सोलह सौ पचहत्तर ईस्वी। नेक्स्ट औरंगज़ेब की दक्कन नीति। औरंगज़ेब शाहजहां के काल में दो बार दक्षिण का सूबेदार रह चुका था। सोलह सौ बिरासी ईस्वी में अपने पुत्र शाहजादा अकबर का पीछा करते हुए वह दक्षिण भारत पहुँचा और फिर कभी उत्तर भारत नहीं आ सका। यह दक्षिणी दक्षिण भारत औरंगज़ेब का कब्रिस्तान सिद्ध हुआ। नेक्स्ट है, उसने सोलह सौ पचासी ईस्वी में बीजापुर और सोलह सौ सतासी ईस्वी में गोलकुंडा को मूल साम्राज्य में मिलाया था। नेक्स्ट है, अन्य तत्व औरंगज़ेब ने औरंगज़ेब के काल में मथुरा और केशव मंदिर, बनारस का विश्वनाथ मंदिर और पाटन का सोमनाथ मंदिर तोड़ा गया। नेक्स्ट है, उसने तिलपट के युद्धों में जाटों को परास्त किया और उसके नेतृत्वकर्ता गोकुल का पकड़कर मार डाला। गोकुल को पकड़कर मार डाला। नेक्स्ट है, औरंगज़ेब ने दिल्ली के लाल किला में मोती मस्जिद का निर्माण करवाया। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनता है, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, ध्यान रखेंगे। उसने अपनी पत्नी रबिया उद दुरानी का मकबरा औरंगाबाद में निर्माण में बनवाया, जिसे बीबी का मकबरा भी कहा जाता है। नेक्स्ट, औरंगज़ेब ने केवल एकमात्र ग्रंथ को संरक्षण प्रदान किया था, वह था फतवा ए जहानदारी। उसने न्याय और कानून पर एक पुस्तक फतवा आलमगीरी की रचना कराई। नेक्स्ट, औरंगज़ेब ने मराठों पर अपने प्रभुत्व की स्थापना की। राजा जयसिंह और शिवाजी ने सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि हुई। शिवाजी और उनके पुत्र संभाजी औरंगज़ेब से मिलने आगरा गए तो औरंगज़ेब ने उन्हें बंदी बना लिया और अपनी किंतु शिवाजी वहाँ से भागने में सफल रहे। अब हम लोग देखते हैं मुगल का शासन व्यवस्था, यहाँ से क्वेश्चन बनता है तो देखते हैं। केंद्रीय शासन था। मुगल शासन व्यवस्था नियंत्रित व संतुलन पर आधारित थी। मुगल बादशाह राज्य का प्रधान था। उसके बाद वकील का मुतबक पद था। प्रमुख अधिकारी मीर बख्शी यह सेना विभाग का प्रधान था। उसके द्वारा सरखत नामक पत्र पर हस्ताक्षर करने के बाद ही सेना का मासिक वेतन निर्धारित होता था। सर्द उस सर्द वह धार्मिक मामलों के बादशाह का सलाहकार था। इसे शेख उल इस्लाम भी कहा जाता था। जब कभी इसे मुख्य काजी का पद प्राप्त हो जाता था तो उसे काजुकुल कुजात कहा जाता था। वह लगान मुक्त भूमि के भी निरीक्षण करता था। यह भूमि सिउरगाल और मदद ए मास कहा जाता था। मुक्त शिव लोक आचरण भी निरीक्षक करता। मीर ए सामा यह बादशाह के परिवार और उसकी महल और व्यक्तिगत और दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति की देखभाल करता था। नेक्स्ट मीर आतिश वह शाही तोपखाने का प्रधान था। नेक्स्ट दरोगा एक डाक चौकी, इसके अधीन राज्य के गुप्तचर और संबद्ध संवाद वाहक थे। नेक्स्ट है मीर मुंशी, वह शाही पत्रों का लिखता था। मीर बहर आंतरिक जलमार्गों एवं नौसेना का अधिकारी। नेक्स्ट है प्रांतीय प्रशासक सूबेदार, प्रांतीय शासक का सर्वोच्च अधिकारी। दीवान सूबे का वित्त अधिकारी। बख्शी सूबे की सेना की देखभाल करना। वाक्य नसीब सूबे के गुप्तचर विभाग का प्रधान।
नेक्स्ट है कोतवाल, सूबे की घटनाओं को नियंत्रित करना, सदर और काजी सूबे का न्याय अधिकारी। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं साम्राज्य, सूबा, सरकार, जिला है, परगना, दस्तुकार, ग्राम, मावदा और दी है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सरकार, जिले का शासन, फौजदार, कानून व्यवस्था की देखभाल, अलम गुजार, लगान वसूल करना, खजानदार, खजांची, परगना का शासन, सिकंदर, सिकदार, सैनिक अधिकारी, आमिल, वित्त अधिकारी, फौजदार, खजांची, खानुंगो, बटवारियों का, पटवारियों का प्रधान। नेक्स्ट है नगर का प्रशासन, कोतवाल नगर के शासन का प्रधान होता था। नेक्स्ट है गांव का शासन, गांव का मुख्य अधिकारी ग्राम सभा होता था, जिसे खुद मुकदम और चौधरी कहा जाता था। नेक्स्ट है भूमि के प्रकार, पोलज यह भूमि जिस पर हर वर्ष खेती होती थी। परती उर्वरकता प्राप्त करने के लिए एक दो वर्ष बिना बोए छोड़ दिया जाता था। चाचर इसे तीन से चार वर्ष तक बिना बोए छोड़ दिया जाता था। बंजरिया खेती योग्य भूमि नहीं थी। कृषक वर्ग, कृषकों को तीन वर्गों में बांटा गया था। खुद काश्त, क्षेत्रीय और किसान, पाही काश्त, बटाईदार के रूप में काम करने वाले, मुंजारियान खुदा काश्त में भूमि किराए पर लेकर कृषि करते थे। नेक्स्ट है भूमि कर में आधार पर भूमि का विभाजन, खालसा भूमि या शाही भूमि थी। जागीर भूमि प्रमुख व्यक्तियों का वेतन के रूप में दी जाने वाली भूमि, सयूर गाल मदद ए मास भूमि, अदन शान में अनुदान में दी गई लगान मुक्त मुक्ति भूमि, इसे मुल्क, इसे मिल्क भी कहा जाता था। इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट देखते हैं दसाला व्यवस्था। इस प्रणाली का वास्तविक प्रणेता टोडरमल था। इसके अंतर्गत अलग अलग फसलों के पिछले दस वर्ष के उत्पादन और उसी समय के प्रचलित मूल्यों का औसत निकालकर उस औसत का एक बटा तीन हिस्सा राजस्व के रूप में वसूला जाता था, जो नगद रूप में होता था। इस प्रणाली में एक बटा दस भाग हर साल वसूला जाना था, जिसे माल ए हरसाला कहा जाता था। सैन्य व्यवस्था, मुगल सेना को चार श्रेणियों में विभाजित किया गया था। अधीनस्थ राजाओं की सेनाएं, मनसबदारों की सैन्य टुकड़ियाँ, अहदी सैनिक, बादशाह के सैनिक, दाखिली सैनिक, पूरक सैनिक। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं टॉपिक है मराठों का उत्कर्ष। सत्रहवीं शताब्दी में मुगल सम्राट के विघटन की प्रक्रिया आरंभ होने के साथ कई स्वतंत्र राज्यों की स्थापना हुई, जिसमें मराठों का महत्वपूर्ण स्थान है, जिसमें शिवाजी सोलह सौ सत्ताईस से अस्सी ईस्वी। शिवाजी का जन्म सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी में पूना के उत्तर में स्थित जुन्नर नगर में निकट शिवनेर का दुर्ग हुआ था। उसने उनके पिताजी का नाम शाहजी भोसले और माता का नाम जीजाबाई था। नेक्स्ट आरंभ से ही शिवाजी का उद्देश्य एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना करना था। उनका मूल उद्देश्य दक्षिण भारत में एक स्वतंत्र राज्य की स्थापना करना था। नेक्स्ट शिवाजी के व्यक्तित्व पर सर्वाधिक प्रभाव उसकी माता जीजाबाई और उसके शिक्षक दादा कोंडदेव का पड़ा। उसके गुरु का नाम समर्थ रामदास था। 25 जनवरी सोलह सौ छप्पन ईस्वी में शिवाजी ने जवाली पर विजय प्राप्त की।
नेक्स्ट है, शिवाजी के विस्तारवादी नीति पर रोक लगाने के लिए सोलह सौ उनसठ ईस्वी में बीजापुर राज्य ने अफजल खां को भेजा, किंतु शिवाजी ने 2 नवंबर अठारह सौ उनहत्तर उनसठ को उसकी हत्या कर दी। नेक्स्ट है 1660 ईस्वी में मुगल सूबेदार शाइस्ता खां को शिवाजी को समाप्त करने के लिए भेजा गया। 15 अप्रैल सोलह को शिवाजी चुपके से पूना में प्रवेश कर गए और रात को शाइस्ता खां पर आक्रमण कर दिया। शाइस्ता खां इस आक्रमण से घबराकर भाग गया। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में औरंगज़ेब ने राजा जय सिंह को शिवाजी के विरुद्ध भेजा। जय सिंह ने वज्रगढ़ को जीतकर शिवाजी के पुरंदर के किले को घेर लिया तथा शिवाजी ने आत्मसमर्पण कर लिया। 24 जून सोलह सौ पैंसठ ईस्वी को शिवाजी जय सिंह ने के मध्य पुरंदर की संधि हुई, जिसके अनुसार शिवाजी ने तेईस किले और दस लाख हुन की वार्षिक आय की भूमि की मुगलों को दे दी थी। नेक्स्ट शिवाजी के पास केवल बारह किले ही बचे। नेक्स्ट शिवाजी ने मुगल आधिपत्य स्वीकार कर लिया। नेक्स्ट शिवाजी ने बाजी बीजापुर के विरुद्ध मुगलों का सैनिक सहायता देने का वादा किया। नेक्स्ट है सोलह सौ छियासठ ईस्वी में शिवाजी औरंगज़ेब से मिलने आगरा गए।